हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel educated bharat में। दोस्तों आज इस वीडियो में हम NCERT class 9th and 10th के political Science के Top 500+ MCQs देखने वाले हैं। ये मैराथन क्लास है, आप लोगों की डिमांड पर ही ये क्लास आई है। दोस्तों देखिए, इससे पहले हम एक और मैराथन क्लास देख चुके हैं जिसमें हमने क्लास इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ के political Science के 500+ MCQs देखे थे। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखा है तो जल्दी से जाकर देख लीजिए, क्योंकि NCERT के क्वेश्चन सभी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होते हैं। दोस्तों आप लोग चाहते हैं कि नाइन्थ टू ट्वेल्थ हिस्ट्री का वीडियो भी आपको दिया जाए, एक मैराथन क्लास उसकी भी लाई जाए, तो देखिए वो भी आपको मिल जाएगा। लेकिन आपको बस इतना करना होगा कि इस वीडियो को आपको बहुत ज़्यादा शेयर करना होगा। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो एंड तक वीडियो को ज़रूर देखिए और इसे प्लीज़ अपने 5 एजुकेशनल ग्रुप में ज़रूर से शेयर कर दीजिए। उसके बाद आपका नाइन्थ टू ट्वेल्थ का हिस्ट्री का वीडियो भी अपलोड कर दिया जाएगा, उसकी भी मैराथन क्लास की तैयारी चल रही है। दोस्तों एक एक करके आपके एग्जाम से पहले आपको सभी मैराथन क्लास दे दी जाएगी, लेकिन बस आपको इतना करना है कि शेयर करने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करना है। तो प्लीज़ जल्दी से फटाफट इस वीडियो को कंप्लीट देखिए और जल्दी से जाकर शेयर कर दीजिए, क्योंकि ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपके अपकमिंग एग्जाम के लिए। और दोस्तों अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग एक स्वतंत्र आयोग है जिसकी स्थापना कानून द्वारा डैश वर्ष में की गई थी। तो कब की गई थी? करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, 1993 में राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग की स्थापना की गई थी। इनमें से कौन सा अधिकार सरकार या पुलिस द्वारा गिरफ्तार किए गए व्यक्ति को प्रदान किया जाता है? देखिए कौन सा अधिकार है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। उसकी गिरफ्तारी के कारणों के बारे में सूचित किया जाना चाहिए, उसकी गिरफ्तारी के 24 घंटे के भीतर मजिस्ट्रेट के सामने पेश किया जाना चाहिए, अपने बचाव के लिए एक वकील नियुक्त करना चाहिए। तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मतलब ये सब सही है, मतलब उपरोक्त सभी जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अस्पृश्यता की प्रथा के बारे में संविधान क्या कहता है? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, दोनों ए और बी, मतलब इसे समाप्त कर दिया गया है। किसी भी रूप में इसका अभ्यास कानून द्वारा दंडनीय है। ए और बी दोनों सही है, मतलब डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के संबंध में इनमें से कौन सा असत्य है? तो देखिए कौन सा असत्य हो जाएगा, सी वाला, कोई इसका इस्तेमाल सरकार के खिलाफ लोगों को भड़काने के लिए कर सकता है। ये वाला जो पॉइंट है ये असत्य है भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के संबंध में।
भारतीय संविधान में समता के अधिकार का उल्लेख कहाँ किया गया है, किस आर्टिकल में किया गया है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। आर्टिकल 14 से लेकर 18 तक समता के अधिकार या राइट टू इक्वालिटी का वर्णन किया गया है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकार निर्धारित हैं, तो किस भाग में निर्धारित हैं? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। भाग तीन में मौलिक अधिकार या फंडामेंटल राइट्स का वर्णन किया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार व्यक्ति के विकास में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है? तो कौन सा है देखिए, तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, मूल अधिकार जो व्यक्ति के विकास में सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। इनमें से कौन सी स्वतंत्रता भारतीय नागरिकों को प्राप्त नहीं है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, सशस्त्र विद्रोह में भाग लेने की जो स्वतंत्रता है ये नागरिकों को प्राप्त नहीं है। इनमें से कौन सा एक ऐसा अधिकार है जो मूल अधिकार की श्रेणी में नहीं आता है? तो देखिए कौन सा अधिकार हो जाएगा, तो डी, संपत्ति का अधिकार जो मूल अधिकार की श्रेणी में अब नहीं आता, पहले था लेकिन अब नहीं है। बिल ऑफ राइट्स किस देश से संबंधित है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, बिल ऑफ राइट्स ब्रिटेन से संबंधित है। भारतीय संविधान के आर्टिकल 19 से 22 तक में निम्नलिखित में से किस अधिकार का वर्णन है? तो देखिए किस अधिकार का वर्णन किया गया है, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, स्वतंत्रता का अधिकार या राइट टू फ्रीडम, ये दिया गया है आर्टिकल 19 से 22 में। ये आपको याद रखना है क्योंकि ये भी पूछा जाता है। संयुक्त राष्ट्र ने सार्वभौम के मानव अधिकारों की घोषणा पत्र को स्वीकार किया, किस वर्ष स्वीकार किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, 1948 में संयुक्त राष्ट्र ने सार्वभौम के मानव अधिकारों की घोषणा पत्र को स्वीकार किया था। निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा देश के धर्मनिरपेक्ष दर्शन के विरुद्ध है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, सरकारी स्कूलों में धार्मिक शिक्षा देना, ये जो है ये प्रथा देश के धर्मनिरपेक्ष दर्शन के विरुद्ध है। इनमें से कौन सी स्वतंत्रता भारत के स्वतंत्रता के अधिकार के तहत उपलब्ध नहीं है? तो देखिए कौन सी हो जाएगी, ए करेक्ट है, लोगों को सरकार के खिलाफ विद्रोह करने के लिए उकसाने की स्वतंत्रता, ये भारत में स्वतंत्रता के अधिकार के तहत उपलब्ध नहीं है, तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राज्यसभा में सदस्यों की कुल संख्या कितनी है? देखिए इजी सा क्वेश्चन है लेकिन बहुत पूछा जाता है, करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 250 राज्यसभा में सदस्यों की कुल संख्या है। लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, लोकसभा का कार्यकाल पांच वर्षों का होता है, ठीक है। द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपनी रिपोर्ट दी, किस वर्ष दी थी द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपनी रिपोर्ट? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, 1980 में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपनी रिपोर्ट सौंपी थी।
राज्यसभा के कार्यकाल की अवधि कितनी है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, छः साल का। देखिए राज्यसभा की अवधि पूछा जा रहा है तो छः साल, और इसके सदस्यों में से एक तिहाई को प्रत्येक दो वर्षों में रिटायर किया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा सदन भंग किया जा सकता है? तो देखिए इनमें से कौन सा सदन है जो भंग किया जा सकता है? तो ए ऑप्शन करेक्ट है, लोकसभा। लोकसभा जो है वो अस्थायी सदन है तो उसे आसानी से भंग कर सकते हैं, जबकि राज्यसभा स्थायी सदन है तो उसे भंग नहीं किया जा सकता। तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा सदन स्थायी है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी, जो राज्यसभा है वो एक स्थायी सदन है। राष्ट्रपति डैश का सदस्य है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, दोनों में से कोई नहीं, मतलब ना तो वो लोकसभा का सदस्य है ना ही वो राज्यसभा का सदस्य है, इसलिए सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, दोनों में से कोई नहीं। राज्यसभा के पास डैश पर विशेष अधिकार है, किस पर अधिकार है? तो डी सही हो जाएगा, राज्य पर। देखिए राज्यसभा के पास राज्य पर विशेष अधिकार है। जनहित समूहों के संबंध में क्या सत्य नहीं है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उनका लक्ष्य अपने सदस्यों की मदद करना है, ये जनहित समूहों के संबंध में सत्य नहीं है, मतलब डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दोस्तों देखिए इतना टाइम नहीं कि मैं सारे ऑप्शन पढ़ सकूं, पर आप पॉज करके सारे ऑप्शन पढ़ सकते हैं, तो प्लीज़ आप लोग एक बार कोशिश करना कि सारे ऑप्शन पढ़ के फिर आप टिक करें, तो इससे आपको सारे की सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी। आप क्योंकि फाइव हंड्रेड MCQs हैं, उसके ज़्यादा MCQs है फाइव हंड्रेड से भी, तो बार बार पूरा ऑप्शन पढ़ना सही नहीं है क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा वेस्ट होगा आपका भी और मेरा भी, इसलिए मैं सिर्फ ऑप्शन बता रही हूँ, आप चाहो तो पॉज करके देख लेना। जब हम सरकार के बारे में बात करते हैं तो आमतौर पर हमारा मतलब होता है, तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, कार्यपालिका। जब हम सरकार के बारे में बात करते हैं तो आमतौर पर हमारा मतलब होता है कार्यपालिका से, सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकार का मंत्री नहीं है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी है, जो राज्यपाल है वो एक तरह का मंत्री नहीं है, जबकि कैबिनेट मंत्री, स्वतंत्र प्रभार वाले राज्य मंत्री, राज्य मंत्री ये सभी मंत्री का टाइप है, जबकि राज्यपाल मंत्री नहीं है। भारत की सबसे शक्तिशाली संस्था कौन सी है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, जो मंत्रिमंडल है ये भारत की सबसे शक्तिशाली संस्था है। यदि आप भारत के राष्ट्रपति के रूप में चुने जाते हैं तो निम्नलिखित में से कौन सा निर्णय आप स्वयं ले सकते हैं? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, दोनों सदनों से पारित विधेयक पर पुनर्विचार की मांग करना, ये वाला जो निर्णय है ये भारत के राष्ट्रपति स्वयं लेते हैं, तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा है? देखिए इनमें से कौन सा है जो राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, जो गृह मंत्री होता है वो राजनीतिक कार्यपालिका का हिस्सा होता है।
न्यायपालिका के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए, न्यायपालिका के बारे में गलत कथन देखें अगर हम तो ए वाला ऑप्शन हो जाएगा। संसद द्वारा पारित प्रत्येक कानून को सर्वोच्च न्यायालय की मंजूरी की आवश्यकता होती है। ये वाला पॉइंट गलत है न्यायपालिका के बारे में, तो हमारे लिए ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था देश के मौजूदा कानून में बदलाव कर सकती है? तो देखिए, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। जो संसद है ये देश के मौजूदा कानून में बदलाव कर सकती है। ये क्वेश्चन पूछा भी गया है कई बार, तो आपको इसे जरूर से याद रखना है। भारत में प्रधानमंत्री को सीधे जनता द्वारा क्यों नहीं चुना जाता? सबसे उपयुक्त उत्तर चुने। तो देखिए, करेक्ट ऑप्शन अगर हम यहाँ पर देखें तो ए हो जाएगा। संसदीय लोकतंत्र में लोकसभा में बहुमत दल का नेता ही प्रधानमंत्री बन सकता है, इसीलिए भारत में प्रधानमंत्री को सीधे जनता के द्वारा नहीं चुना जाता। संसद क्या है? तो देखिए, यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। राष्ट्रीय स्तर पर निर्वाचित प्रतिनिधियों की सभा ही संसद कहलाती है। ग्रामीण स्थानीय सरकार को लोकप्रिय रूप से जाना जाता है, किस नाम से जाना जाता है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर सी हो जाएगा, पंचायती राज के नाम से जाना जाता है। केंद्र और राज्यों के बीच सत्ता साझाकरण व्यवस्था में परिवर्तन के संबंध में कौन सा सत्य नहीं है? तो देखिए कौन सा सत्य नहीं है, सी। फिर इसे कुल राज्यों में से कम से कम आधे राज्यों की विधानसभाओं द्वारा अनुमोदित किया जाना चाहिए। ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट सही नहीं है केंद्र और राज्यों के बीच सत्ता साझाकरण व्यवस्था में परिवर्तन से संबंध के लिए। तो सी ऑप्शन हमारा बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। कौन सा पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का हिस्सा नहीं है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। जो जिला परिषद है ये पंचायती राज की त्रिस्तरीय व्यवस्था का हिस्सा नहीं है। पंचायती राज की व्यवस्था में शामिल है, तो करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ पे? ए ऑप्शन करेक्ट है। गांव, ब्लॉक और जिला स्तर ये पंचायती राज की व्यवस्था में शामिल है। निम्नलिखित में से कौन सा देश संघों को एकजुट रखने का अच्छा उदाहरण है? तो इनमें से कौन सा देश हो जाएगा? तो डी, हमारा प्यारा भारत, जो संघों को एकजुट रखने का सबसे अच्छा उदाहरण है। बेल्जियम और श्रीलंका में सत्ता साझाकरण व्यवस्था के बारे में कौन से कथन सही हैं? तो देखिए कौन से कथन सही है, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। बेल्जियम के एकात्मक सरकार से संघीय सरकार में परिवर्तन ने भाषाई आधार पर देश के विभाजन को रोक दिया। ये जो डी वाला ऑप्शन है ये बिल्कुल सही है, बेल्जियम और श्रीलंका में सत्ता साझाकरण व्यवस्था के बारे में। तो ये आपको याद रखना है और देखिए आप एक बार पूरे ऑप्शन जरूर से पढ़ लेना।
बेल्जियम की राजधानी कौन सी है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर देखिए बी हो जाएगा, ब्रुसेल्स, ये बेल्जियम की राजधानी है। निम्नलिखित में से कौन सा श्रीलंका में एक प्रमुख सामाजिक समूह नहीं है? तो कौन सा नहीं है? तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, एंग्लो इंडियन, ये श्रीलंका में एक प्रमुख सामाजिक समूह नहीं है। श्रीलंकाई तमिल श्रीलंका के किस भाग में केंद्रित है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, उत्तर और पूरब में। जो श्रीलंकाई तमिल है ये श्रीलंका के उत्तर और पूरब भाग में केंद्रित है। वह सरकार जिसमें सत्ता दो या दो से अधिक राजनीतिक दलों द्वारा साझा की जाती है कहलाती है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, गठबंधन सरकार कहलाती है वह सरकार जिसमें सत्ता दो या दो से अधिक राजनीतिक दलों द्वारा साझा की जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा समुदाय श्रीलंका से संबंधित नहीं है? तो कौन सा समुदाय है? देखिए सी हो जाएगा, जो पारसी समुदाय है ये श्रीलंका से संबंधित नहीं है। श्रीलंका के तमिल मूल निवासियों को कहा जाता है, देखिए क्या कहा जाता है? तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, श्रीलंकाई तमिल कहा जाता है श्रीलंका के तमिल मूल निवासियों को। बेल्जियम में जर्मन भाषी लोगों का प्रतिशत कितना है, ये पूछा गया क्वेश्चन है। करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर डी हो जाएगा, केवल एक परसेंट। बेल्जियम में केवल एक परसेंट जर्मन भाषी लोग रहते हैं। सामुदायिक सरकार के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, सत्ता विभिन्न सामाजिक समूहों द्वारा साझा की जाती है, ये कथन सही है सामुदायिक सरकार के बारे में। श्रीलंका की जनसंख्या में किस प्रमुख सामाजिक समूह की हिस्सेदारी सबसे अधिक है? तो देखिए किसकी है सबसे अधिक हिस्सेदारी? ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सिंघल जनसंख्या की सबसे ज्यादा हिस्सेदारी है श्रीलंका में। अलग इलम राज्य की मांग को लेकर सत्ता संघर्ष किसके द्वारा शुरू किया गया था? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, तमिलियन के द्वारा अलग इलम की मांग को लेकर संघर्ष शुरू किया गया था। बेल्जियम की सीमा किसके साथ लगती है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी, मतलब फ्रांस, जर्मनी, लग्जमबर्ग, इन सभी के साथ बेल्जियम की सीमा लगती है। निम्नलिखित में से कौन सा श्रीलंका में पारित 1956 के अधिनियम का प्रावधान नहीं था? तो कौन सा नहीं था? सी, प्रांतों को स्वायत्तता दी गई, ये श्रीलंका में पारित 1956 अधिनियम का प्रावधान नहीं था। जब केंद्र और राज्य सरकारों से शक्ति छीनकर स्थानीय सरकार को दे दी जाती है तो इसे कहा जाता है, इसे क्या कहा जाता है? तो डी सही हो जाएगा, विकेंद्रीकरण। जब केंद्र और राज्यों से शक्ति छीनकर स्थानीय सरकार को दे देते हैं तो इसे विकेंद्रीकरण कहा जाता है।
भारत सरकार की भाषा नीति के संबंध में सही कथन चुने तो देखिए करेक्ट हो जाएगा डी, भारत के संविधान ने किसी भी भाषा को राष्ट्रीय भाषा घोषित नहीं किया है, ये भाषा नीति के बारे में सही कथन है भारत सरकार की, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उल्लेखित विषयों पर संघ एवं राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है, किस पर बना सकती है? तो देखिए सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, समवर्ती सूची पर संघ एवं राज्य सरकार दोनों कानून बना सकती है। निम्नलिखित में से कौन सा संघ सूची का विषय नहीं है? कौन सा है जो संघ सूची का विषय नहीं है? देखिए तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, कानून और व्यवस्था ये संघ सूची का विषय नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा नगर निगम का प्रमुख होता है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर डी हो जाएगा, जो मेयर है वो नगर निगम का प्रमुख होता है। निम्नलिखित में से किस देश में सरकार का संघीय स्वरूप है? तो देखिए किसमें है संघीय स्वरूप, तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑस्ट्रेलिया में हमें सरकार का संघीय स्वरूप देखने को मिलता है। निम्नलिखित में से किसे राज्य स्तर पर राज्य का मुखिया कहा जाता है? तो किसे कहा जाता है? करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, मुख्यमंत्री को राज्य स्तर पर राज्य का वास्तविक मुखिया कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा देश एक साथ मिलकर संघ बना रहा है? तो देखिए कौन सा देश है जो एक साथ मिलकर संघ बना है, तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, यूएसए सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है इसका, जो एक साथ मिलकर संघ बना हुआ है। निम्नलिखित में से किस देश ने होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन को नहीं अपनाया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, जापान। जापान ने होल्डिंग टुगेदर फेडरेशन को नहीं अपनाया है। हिंदी के अलावा और कितनी भाषाओं को संविधान द्वारा अनुसूचित भाषाओं के रूप में मान्यता दी गई है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा 21। मतलब हमारे संविधान में टोटल 22 भाषाएं हैं, एक हिंदी और 21 भाषाएं और। तो आपको याद रखना है कि बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची में शामिल है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, जो शिक्षा है वो समवर्ती सूची का विषय है। निम्नलिखित में से किस सरकार के दो या दो से अधिक स्तर हैं? तो देखिए कौन सी सरकार है जिसके दो या दो से अधिक स्तर है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, संघीय सरकार के दो या दो से अधिक स्तर होते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संघवाद की विशेषता नहीं है? तो इनमें से कौन सी विशेषता नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, केंद्र सरकार राज्य सरकार को आदेश दे सकती है, ये संघवाद की विशेषता नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा विषय समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है? तो देखिए कौन सा आता है यहाँ पर, तो सी जो विवाह है ये समवर्ती सूची के अंतर्गत आने वाला विषय है।
भारत में स्थानीय सरकारों की आवश्यकता क्यों है? देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। लोगों को अपने इलाकों की समस्याओं के बारे में बेहतर जानकारी है, इस प्रकार इन समस्याओं को स्थानीय स्तर पर ही हल किया जा सकता है। लोग ये भी जानते हैं कि पैसा कहाँ खर्च करना है और चीज़ों को कुशलतापूर्वक प्रबंधित करना है। लोग सीधे निर्णय लेने में भाग लेते हैं। तो तीनों ही पॉइंट सही है, मतलब डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। सरकार के स्तरों के संबंधित स्तरों का क्षेत्राधिकार, जो सरकारों के स्तरों के संबंधित स्तरों का क्षेत्राधिकार है वो कहाँ पर दिया गया है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, संविधान में निर्दिष्ट है। ठीक है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। संघ सूची में निम्नलिखित विषय शामिल है। देखिए कौन से विषय शामिल है संघ सूची में, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, रक्षा, विदेशी मामले, बैंकिंग, मुद्रा, संचार, ये सभी संघ सूची में शामिल विषय हैं। सभी मौलिक अधिकारों को लागू कराने का अधिकार कहलाता है, क्या कहलाता है? तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, संवैधानिक उपचार का अधिकार। सभी मौलिक अधिकारों को लागू करने का अधिकार संवैधानिक उपचार का अधिकार कहलाता है। किस संस्था ने दुनिया के सामने उजागर किया कि ग्वांतानामो बे में कैदियों को अमेरिकी कानूनों का उल्लंघन करने वाले तरीकों से प्रताड़ित किया जा रहा है? किसने किया है ये उजागर? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, एमनेस्टी इंटरनेशनल के द्वारा ये उजागर किया गया है कि ग्वांतानामो बे में जो कैदी हैं उनको अमेरिकी कानून का उल्लंघन करने वाले तरीकों से प्रताड़ित किया जा रहा है। अमेरिका ने ग्वांतानामो बे में लोगों को कैद करने का क्या कारण बताया? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, अमेरिका ने उन्हें दुश्मन माना और उन्हें 11 सितंबर 2001 को न्यूयॉर्क पर हुए हमले से जोड़ा था। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इनमें से किसे आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों पर अंतर्राष्ट्रीय अनुबंधों द्वारा मानव अधिकार के मानक के रूप में नहीं देखा जा सकता? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, धन संचय करने का अधिकार, इसे आर्थिक, सामाजिक और सांस्कृतिक अधिकारों पर अंतर्राष्ट्रीय अनुबंध द्वारा मानव अधिकार के मानक के रूप में नहीं देखा जा सकता। रिट शब्द का क्या अर्थ है? तो देखिए इसमें से रिट का अर्थ क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन बी है, एक औपचारिक दस्तावेज जिसमें सरकार को अदालत का आदेश दिया गया हो, यही रिट कहलाता है। एनएचआरसी की स्थापना कब हुई थी? देखिए एनएचआरसी बहुत पूछा जाता है, नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन, इसकी स्थापना कब हुई है? तो सी करेक्ट हो जाएगा, 1993 में इसकी स्थापना की गई थी। बेल्जियम की सामुदायिक सरकार में निम्नलिखित में से किसके तहत सत्ता साझा की जाती है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता साझा की जाती है बेल्जियम की सामुदायिक सरकार में। बेल्जियम में राज्य सरकारें डैश है, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, केंद्र सरकार के अधीनस्थ नहीं है। जो बेल्जियम में राज्य सरकारें हैं वो केंद्र सरकार के अधीनस्थ नहीं है, बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है।
विवेकपूर्ण कारण का क्या अर्थ है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। सामाजिक संघर्षों को कम करने में सत्ता की अहम भूमिका है, ये विवेकपूर्ण कारण का अर्थ है। ब्रुसेल्स को यूरोपीय संघ के मुख्यालय के रूप में क्यों चुना गया जब कई यूरोपीय देश इसे बनाने के लिए एक साथ आए? तो देखिए इसका रीजन क्या था, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। इसकी भाषाई विविधता के कारण ब्रुसेल्स को यूरोपीय संघ के मुख्यालय के रूप में चुना गया था। विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता कैसे साझा की जा सकती है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। संवैधानिक एवं कानूनी व्यवस्थाओं के माध्यम से विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच सत्ता साझा की जा सकती है। श्रीलंका की जनसंख्या को डैश में विभाजित किया गया है। देखिए किसमें विभाजित किया गया है, तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। सिंगली 74% और तमिल 18% इसमें विभाजित किया गया है श्रीलंका की जनसंख्या को, तो सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। विभिन्न स्तरों पर सरकार के बीच साझा की जाने वाली शक्ति को भी कहा जाता है, तो क्या कहा जाता है? ए करेक्ट हो जाएगा, क्षैतिज वितरण इसे कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सत्ता साझेदारी का रूप नहीं है? तो कौन सा नहीं है, तो सी करेक्ट है। लोगों के बीच शक्ति का विभाजन ये सत्ता साझेदारी का रूप नहीं है। उन लोगों को क्या कहा जाता है जिनके पूर्वज उपनिवेशिक काल के दौरान बागान श्रमिकों के रूप में भारत से श्रीलंका आए थे? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। उन्हें भारतीय तमिल के रूप में जाना जाता है जिनके श्रमिकों के रूप में जो पूर्वज हैं वो भारत से श्रीलंका आए थे, तो बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सत्ता की साझेदारी के विवेकपूर्ण कारणों पर अधिक बल दिया जाता है, तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। उपरोक्त सभी। विभिन्न सामाजिक समूह के बीच संघर्ष की संभावना को कम करना, अल्पसंख्यक को उचित मौका देना और राजनीतिक व्यवस्था में स्थिरता लाना, ये सभी कारण सही है, तो जो डी ऑप्शन है वो बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। श्रीलंका में सिंगली बोलने वालों के प्रमुख सामाजिक समूहों का प्रतिशत कितना है? तो देखिए सिंगली भाषा बोलने वाला है तो सी करेक्ट हो जाएगा। 74% सिंगली बोलने वाले सामाजिक समूहों का प्रतिशत है। श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद का परिणाम क्या था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। विभिन्न सामुदायिक समूहों के बीच झड़पें हुई हैं श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद के परिणाम स्वरूप। श्रीलंका के नेताओं ने सत्ता साझेदारी के प्रश्न को कैसे निपटाया? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। सरकार ने श्रीलंका में सिंगली वर्चस्व स्थापित करने के लिए बहुसंख्यकवादी उपायों की श्रृंखला अपनाई थी, तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
बेल्जियम में सामुदायिक सरकार की क्या भूमिका है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, दोनों ए और बी। मतलब ये सरकार संबंधित भाषा समुदाय द्वारा चुनी जाती है। इस सरकार के पास सांस्कृतिक, शैक्षणिक और भाषा संबंधी मुद्दों के संबंध में शक्ति है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन बेल्जियम मॉडल का एक तत्व है? तो देखिए यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी। केंद्र सरकार में डच और फ्रेंच बोलने वाले मंत्रियों की समान संख्या, केंद्र सरकार से राज्य सरकार को सत्ता का हस्तांतरण, ब्रुसेल सरकार में दोनों समुदाय के लिए समान प्रतिनिधित्व है। ये सारे रीजन सही है तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बेल्जियम के नेताओं ने सत्ता साझेदारी के प्रश्नों को कैसे निपटाया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। नेताओं ने विभिन्न समुदाय की भावनाओं और हित और हितों का सम्मान करने की आवश्यकता को महसूस किया और इस प्रकार सत्ता साझेदारी में समानता को बढ़ावा मिला। तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। आधुनिक लोकतंत्र में सत्ता को निम्नलिखित में से किस तरीके से साझा किया जा सकता है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। विभिन्न स्तरों के बीच, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच, सरकार के विभिन्न अंगों के बीच, मतलब तीनों सही है तो डी ऑप्शन करेक्ट है, उपरोक्त सभी। आधुनिक लोकतंत्र में सत्ता को निम्नलिखित में से किस तरीके से साझा किया जा सकता है? रिपीट हो गया है क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए यहाँ पर ए ऑप्शन जो है गलत हो जाएगा। लोकतंत्र में सभी महत्वपूर्ण निर्णय बहुसंख्यक समुदाय द्वारा लिए जाते हैं। ये वाला ऑप्शन, ये जो कथन है ये गलत है, मगर ऑप्शन के नजरिए से ए ऑप्शन हमारे लिए करेक्ट हो जाएगा। बेल्जियम ने अपनी समस्या सफलतापूर्वक हल हल कर ली, कैसे? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। शक्ति साझाकरण तंत्र विकसित करना, बहुसंख्यकवाद की नीति को अस्वीकार करना, विभिन्न समुदाय के हितों का सम्मान करना, ये सारे कारणों से बेल्जियम ने अपनी समस्या सफलतापूर्वक हल कर ली थी। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक हित समूह नहीं है? तो देखिए कौन सा हित समूह नहीं होगा इनमें से, तो डी करेक्ट है, जो राजनीतिक दल है वो कोई हित समूह नहीं है। जांच और संतुलन की प्रणाली का अर्थ है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। विभिन्न संस्थानों के बीच शक्ति संतुलन बनाए रखकर सरकारों के अंगों की असीमित शक्तियों के प्रयोग पर रोक लगाना, यही जांच और संतुलन की प्रणाली का अर्थ है। तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सत्ता साझा करने वाले सरकार के तीन अंगों में से एक नहीं है? तो इनमें से कौन सा हो जाएगा? तो बी करेक्ट है, नौकरशाही। ये जो नौकरशाही है ये सत्ता साझा करने वाले सरकार के तीन अंगों में से एक नहीं है।
निम्नलिखित में से कौन सा शक्तियों के संघीय विभाजन के पहलुओं में से एक नहीं है? तो कौन सा करेक्ट हो जाएगा? डी करेक्ट है। शक्तियों का कोई ऊर्ध्वाधर विभाजन नहीं है। ये वाला जो पॉइंट है ये शक्तियों के संघीय विभाजन के पहलुओं में से एक नहीं है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सत्ता में साझेदारी ना होने का क्या कारण है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर डी हो जाएगा, दोनों बी और सी। बहुसंख्यकों का अत्याचार और अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न, लोकतंत्र की मूल भावना पर बातचीत, तो डी ऑप्शन जो है सही हो जाएगा, बी और सी दोनों। जाति पदानुक्रम के टूटने का कारण क्या है? तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। बड़े पैमाने पर शहरीकरण, साक्षरता और शिक्षा का विकास, व्यावसायिक गतिशीलता, ये सभी कारण है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। राजनीति में सांप्रदायिकता इनमें से कौन सा रूप धारण कर सकती है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। रोजमर्रा की मान्यताओं में धार्मिक पूर्वाग्रह की तरह अपने स्वयं के धार्मिक समुदाय के राजनीतिक प्रभुत्व की खोज, धार्मिक आधार पर राजनीतिक लामबंदी, तो ये सभी ऑप्शन सही है, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। सांप्रदायिक राजनीति से क्या तात्पर्य है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। जब राज्य शक्ति का उपयोग एक धार्मिक समूह का बाकी हिस्सों पर वर्चस्व स्थापित करने के लिए किया जाता है तो यही सांप्रदायिक राजनीति कहलाती है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारत में राज्य का आधिकारिक धर्म है, कौन सा धर्म है? तो डी करेक्ट हो जाएगा, कोई नहीं। भारत में राज्य का कोई आधिकारिक धर्म नहीं है। वह प्रणाली जो पुरुषों को अधिक महत्व देती है और उन्हें महिलाओं पर अधिकार देती है कहलाती है। तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, वो पितृसत्ता कहलाती है, ठीक है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। पारिवारिक मामलों जैसे विवाह, तलाक, गोद लेना आदि से संबंधित कानूनों को कहा जाता है, तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, इसे पारिवारिक कानून कहा जाता है। इनमें से किस देश का आधिकारिक राजधर्म है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, ये सभी, मतलब कि श्रीलंका, पाकिस्तान, इंग्लैंड, इन सभी देशों में आधिकारिक राज्य धर्म है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निर्वाचित निकायों की किस प्रणाली में लगभग एक तिहाई सीटें महिलाओं के लिए आरक्षित है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, पंचायतें और नगर पालिका में महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटें आरक्षित की गई है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपका लाइक बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है मैं नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा, आज कोई कंजूसी नहीं। अगर आप बहुत अच्छे से इसे शेयर करेंगे, बहुत सारे व्यूज़ आएंगे, तो जल्दी ही हिस्ट्री का वीडियो आ जाएगा जो आप लोगों को चाहिए है। मुझे पता है आप लोगों का एग्जाम बहुत पास में है, इसलिए जितने ज़्यादा मैराथन वीडियोस हो सकते हैं मैं आप लोगों के लिए बनाऊंगी, तो प्लीज़ थोड़ा सा सपोर्ट मेरा भी कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और फिर आप वीडियो पे वीडियो लेते जाइए।
चलिए नेक्स्ट, एक धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में भारत के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए कौन सा कथन गलत हो जाएगा, तो डी, यह धार्मिक अल्पसंख्यकों के लिए सीटें आरक्षित करता है। ये वाला जो है ये भारत के बारे में जो धर्मनिरपेक्ष राज्य के रूप में भारत है उसके बारे में एक गलत कथन है, तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जाति पदानुक्रम का क्या अर्थ है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका सी हो जाएगा। एक सीढ़ी जैसी संरचना जिसमें सभी जाति समूहों को उच्चतम से निम्नतम तक रखा जाता है, यही होती है जाति पदानुक्रम। सांप्रदायिक राजनीति निम्नलिखित में से किस विचार पर आधारित है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। एक धर्म दू-, को दूसरे से श्रेष्ठ माना जाता है, धर्म के आधार पर वोट बैंक बनाना, पार्टियां धार्मिक रूढ़िवादिता को बढ़ावा देती है। तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा क्योंकि ये सारे ही ऑप्शन करेक्ट हैं। निम्नलिखित में से किसने कहा था कि धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, महात्मा गांधी के द्वारा बोला गया है धर्म को कभी भी राजनीति से अलग नहीं किया जा सकता। नारीवादी शब्द का क्या अर्थ है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। एक व्यक्ति जो महिलाओं और पुरुषों के लिए समान अधिकारों और अवसरों में विश्वास करता है वही नारीवादी कहलाता है। इनमें से किस देश में महिलाओं की भागीदारी बहुत अधिक नहीं है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, भारत देश में महिलाओं की भागीदारी बहुत अधिक नहीं है। लिंग विभाजन से क्या तात्पर्य है? तो करेक्ट ऑप्शन बी है, पुरुषों और महिलाओं के बीच का विभाजन लिंग विभाजन के रूप में जाना जाता है। उत्तरी आयरलैंड के प्रोटेस्टेंटों के बारे में इनमें से कौन सा सत्य है? तो देखिए यहाँ पर सी सही हो जाएगा, दोनों ए और बी। ये यूनियनिस्ट पार्टी द्वारा प्रतिनिधित्व करते हैं, वे ब्रिटेन के साथ रहना चाहते थे। ये उत्तरी आयरलैंड के प्रोटेस्टेंटों के बारे में सत्य है, मतलब ए और बी दोनों सत्य है, तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। लिंग विभाजन की राजनीतिक अभिव्यक्ति का परिणाम क्या है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भूमिका को बेहतर बनाने में मदद मिली है, ये लिंग विभाजन की राजनीतिक अभिव्यक्ति का परिणाम है। इनमें से कौन सा नारीवादी आंदोलन को संदर्भित नहीं करता है? तो देखिए कौन सा नहीं करता है, तो सी है, उन्हें घरेलू नौकरियों में प्रशिक्षण देना, ये नारीवादी आंदोलन को संदर्भित नहीं करता है। पंचायतों और नगर पालिकाओं में महिलाओं को प्रतिनिधित्व प्रदान करने के लिए निम्नलिखित कदम उठाए गए हैं। तो कौन सा कदम उठाया गया है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटों पर चुनाव के लिए आरक्षण किया गया है, तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
भारतीय समाज को माना जाता है, क्या माना जाता है भारतीय समाज को? तो बी करेक्ट है, पितृसत्तात्मक समाज माना जाता है भारतीय समाज को। इनमें से कौन सा विवाद सर्वोच्च न्यायालय उठा सकता है? तो सही ऑप्शन यहाँ पर डी है, उपरोक्त सभी। दो देश के नागरिकों के बीच, नागरिक और सरकार के बीच, दो या दो से अधिक राज्य सरकारों के बीच, ये सभी मामले सर्वोच्च न्यायालय उठा सकता है। तो डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निर्वाचन क्षेत्र शब्द का क्या अर्थ है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। एक विशेष क्षेत्र जहां से मतदाता लोकसभा विधानसभा के लिए एक प्रतिनिधि चुनते हैं, वही क्षेत्र निर्वाचन क्षेत्र कहलाता है। इनमें से कौन सा अधिनियम ये प्रावधान करता है कि पुरुष और महिलाओं दोनों को समान कार्य के लिए समान वेतन दिया जाना चाहिए? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। समान वेतन अधिनियम ये प्रावधान करता है कि पुरुषों और महिलाओं को समान कार्य के लिए समान वेतन मिलना चाहिए। हमारे देश में हम प्रतिनिधित्व की डैश प्रणाली का पालन करते हैं। तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, क्षेत्र आधारित। हमारे देश में हम प्रतिनिधित्व की क्षेत्र आधारित प्रणाली का पालन करते हैं। सांप्रदायिकता के सबसे कुरूप रूप के बारे में इनमें से कौन सा सत्य है? तो देखिए यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सांप्रदायिक हिंसा, दंगे, नरसंहार, ये सभी सांप्रदायिकता का कुरूप रूप है। तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। कुछ नारीवादी आंदोलन के अनुसार महिलाओं की भलाई हासिल करने का सबसे अच्छा तरीका इनमें से कौन सा है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। महिलाओं को सत्ता साझा करनी चाहिए, महिलाओं के साथ सत्ता साझा की जाएगी अगर, तो ये महिलाओं की भलाई हासिल करने का सबसे अच्छा तरीका है। तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। इनमें से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए इनमें से कौन सा गलत है? तो ए गलत है, जाति और राजनीति के बीच केवल एक तरफा संबंध है, ये कथन यहाँ पर गलत है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन चुनाव की लोकतांत्रिक प्रक्रिया के विरुद्ध है? देखिए इसमें से कौन सा लोकतांत्रिक प्रक्रिया के विरुद्ध है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। वोट देने का अधिकार केवल चयनित लोगों को दिया जाना चाहिए, ये वाला जो पॉइंट है ये चुनाव की लोकतांत्रिक प्रक्रिया के विरुद्ध है। तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा मामला पारिवारिक कानूनों से संबंधित है? देखिए कौन सा मामला हो जाएगा, तो डी ऑप्शन सही है। ये सभी विवाह और तलाक, गोद लेना, विरासत, ये सभी पारिवारिक कानूनों से संबंधित है। वह व्यक्ति जो धार्मिक मान्यताओं के आधार पर दूसरों के साथ भेदभाव नहीं करता कहलाता है। तो देखिए क्या कहलाता है वो, तो करेक्ट ऑप्शन बी है, धर्मनिरपेक्ष। ठीक है, अगर कोई व्यक्ति धर्म के आधार पर किसी के साथ भेदभाव नहीं करता तो वो धर्मनिरपेक्ष कहलाता है।
भारत में इनमें से किस निकाय के लिए चुनाव हर पाँच साल बाद होते हैं? तो देखिए किस निकाय के लिए होते हैं, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। लोकसभा और विधानसभा दोनों के लिए ही चुनाव हर पाँच साल बाद होते हैं। निम्नलिखित में से किस देश में सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी बहुत अधिक है? तो देखिए कौन सा देश है वो, तो बी करेक्ट हो जाएगा, स्वीडन में जो महिलाओं की भागीदारी है वो बहुत अधिक है। वह प्रणाली जो पुरुषों को अधिक महत्व देती है और उन्हें महिलाओं से अधिक महत्व देती है कहलाती है, कौन सी प्रणाली कहलाती है वो? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, पितृसत्ता। हमारे देश में चुनाव एक स्वतंत्र एवं शक्तिशाली निकाय द्वारा कराए जाते हैं जिसे कहा जाता है, तो देखिए इसे क्या कहा जाता है, ए ऑप्शन करेक्ट है, चुनाव आयोग इसे कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक अधिकार के प्रयोग का उदाहरण नहीं है? तो यहाँ पर बी करेक्ट हो जाएगा, माता-पिता की संपत्ति उनके बच्चों को विरासत में मिलती है, ये मौलिक अधिकार के प्रयोग का उदाहरण नहीं है क्योंकि संपत्ति का अधिकार अब मौलिक अधिकार नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा सांप्रदायिकता का कारण नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, राज्य का कोई आधिकारिक धर्म नहीं है, ये सांप्रदायिकता का कारण नहीं है। भारत में पुरुषों के बीच साक्षरता दर है, देखिए यहाँ पर जो रेशियो पूछा गया है साक्षरता का, ये 2001 की जनगणना के अनुसार पूछा गया है, तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा 76%। जो बुक में पूछा गया है 2001 की गणना के अनुसार है, ये आपको याद रखना है। तो 76% साक्षरता दर है भारत में रही है 2001 के समय। एक पुरुष या महिला जो महिलाओं के लिए समान अधिकारों और अवसरों में विश्वास करता है वो क्या कहलाता है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, वो नारीवादी कहलाता है। विभाजन से पहले कोसोवो किस देश का एक प्रांत था? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, युगोस्लाविया। विभाजन से पहले कोसोवो युगोस्लाविया का एक प्रांत था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन धर्म और राजनीति पर गांधी जी के विचारों को दर्शाता है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका बी, धर्म को राजनीति से आगे होना चाहिए, ऐसा कहते थे गांधी जी, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। सांप्रदायिकता का तात्पर्य निम्नलिखित पर आधारित विभाजन से है, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, धर्म। देखिए जो सांप्रदायिकता है उसका तात्पर्य धर्म आधारित विभाजन से है, तो ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। आखिरकार अल्बेनियाई लोगों का नरसंहार कैसे रोका गया? तो कैसे रोका गया था? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, नरसंहार को रोकने के लिए कई देशों ने हस्तक्षेप किया था और अल्बेनिया लोगों का नरसंहार रोक दिया गया था, तो बी, बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। भारत में बालिका अनुपात में गिरावट का मुख्य कारण क्या है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, दोनों ए और बी, बेटों के लिए माता-पिता की प्राथमिकता और लिंग चयनित गर्भपात, ये दोनों ही रीजन है बालिका अनुपात में गिरावट के।
लड़कों और लड़कियों को ये विश्वास दिलाकर बड़ा किया जाता है कि महिलाओं की मुख्य जिम्मेदारी घर का काम करना और बच्चों का पालन पोषण करना है। यह अधिकांश परिवारों में परिलक्षित होता है। किसके कारण? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। इसे श्रम का लिंग विभाजन कहा जाता है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। सऊदी अरब में महिलाओं की स्थिति क्या है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। महिलाओं पर कई सार्वजनिक प्रतिबंध लगाए गए हैं, ये स्थिति है सऊदी अरब में महिलाओं की, तो सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। स्वीडन, नॉर्वे और डैश जैसे स्कैंडिनेवियाई देशों में सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी बहुत अधिक है। तो किसमें? स्वीडन, नॉर्वे और डैश। तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर ए हो जाएगा, फिनलैंड। ठीक है, स्वीडन, नॉर्वे और फिनलैंड जैसे स्कैंडिनेवियाई देशों में सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी बहुत अधिक है, तो ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। 2001 की जनगणना के अनुसार भारत में हिंदुओं का प्रतिशत कितना है? तो कितना रहा था तब 2001 की जनगणना के अनुसार ही पूछा गया है देखिए बुक में, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 80.5% हिंदू थे भारत में 2001 की जनगणना के अनुसार। कई परिवारों में लैंगिक श्रम विभाजन का प्रमुख कारण क्या है? तो देखिए क्या प्रमुख कारण है, तो ए करेक्ट हो जाएगा, लिंग विभाजन कई परिवारों में लैंगिक श्रम विभाजन का मुख्य कारण है। ज्योतिबा फूले कौन थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट नेम है ये ज्योतिबा फूले, तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, वो एक समाज सुधारक थे। लोगों को विभाजित करने के एक उपकरण के रूप में धर्म के उपयोग का वर्णन करने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, सांप्रदायिकता शब्द का प्रयोग यहाँ पर किया जाता है। भारत में महिलाओं को भेदभाव का सामना करना पड़ता है किन किन क्षेत्रों में? तो देखिए डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी, सामाजिक जीवन, आर्थिक जीवन, राजनीतिक जीवन, इन सभी में महिलाओं को भेदभाव का सामना करना पड़ता है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। विश्व के विभिन्न क्षेत्रों की राष्ट्रीय संसदों में महिलाओं के प्रतिनिधित्व का विश्व औसत है, तो कितना औसत है यहाँ पे पूरे विश्व में पूछा जा रहा है राष्ट्रीय सांसदों में महिलाओं के प्रतिनिधित्व का। तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका ए हो जाएगा, लगभग 19%, बस लगभग 19% ही है विश्व के विभिन्न क्षेत्रों की राष्ट्रीय संसदों में महिला का प्रतिनिधित्व का औसत। तो आपको याद रखना है क्योंकि ये क्वेश्चन पूछा भी गया है। किस क्षेत्र की राष्ट्रीय संसदों में महिलाओं का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, नॉर्डिक देशों के राष्ट्रीय संसदों में महिलाओं का प्रतिनिधित्व सबसे अधिक है। भारत में कुछ स्थानों पर बाल लिंग अनुपात कितना कम हो गया? देखिए ये भी 2001 की जनगणना के अनुसार ही है। तो भारत में कुछ स्थानों पर बाल लिंग अनुपात कितना कम हो गया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, 800 से कम हो गया है कई जगह पर बाल लिंग अनुपात 2001 की जनगणना के अकॉर्डिंग।
महिलाओं के प्रतिनिधित्व के लिए कम से कम एक तिहाई सीटें आरक्षित करने में संसद की विफलता के पीछे एक प्रमुख कारण क्या है? तो इनमें से क्या कारण हो जाएगा? तो देखिए ए ऑप्शन बिल्कुल सही है इसका, राजनीतिक दलों के बीच आम सहमति का अभाव, इसके कारण क्या हो रहा है कि एक तिहाई सीटें आरक्षित करने में संसद की विफलता सामने आ रही है। तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। लोकतंत्र किस विचार पर आधारित है? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, विचार विमर्श और बातचीत पर आधारित है लोकतंत्र। निम्नलिखित में से किस प्रकार की सरकार को जीनियल का समर्थन प्राप्त है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, लोकतंत्र सरकार को जीनियल का समर्थन प्राप्त है। आर्थिक वृद्धि निम्नलिखित में से किस पर निर्भर करती है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, विभिन्न राष्ट्रों के बीच सहयोग पर आर्थिक वृद्धि निर्भर करती है। लोकतंत्र का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम है, तो इनमें से क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है, वे दोनों जवाबदेह सरकार और उत्तरदायी सरकार, ये लोकतंत्र का सबसे महत्वपूर्ण परिणाम है। निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकतंत्र के परिणामों का उदाहरण है जो एक जवाबदेह सरकार का निर्माण करता है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, प्रमुख नीतियां और कानून पर सार्वजनिक बहस के लिए खुला होता है, वही एक लोकतंत्र के परिणामों का उदाहरण है जो एक जवाबदेह सरकार का निर्माण करता है। निम्नलिखित में से कौन सा समकालीन विश्व में सरकार का सबसे लोकप्रिय रूप है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, लोकतंत्र जो है ये समकालीन विश्व में सरकार का सबसे लोकप्रिय रूप है। एक लोकतांत्रिक सरकार में एक नागरिक के पास सरकार द्वारा लिए गए निर्णयों की जांच का अधिकार और साधन है, इसे यहाँ भी कहा जा सकता है, इसे और क्या कहा जा सकता है? तो एक करेक्ट है पारदर्शिता, इसे क्या कहते हैं? पारदर्शिता कहते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी विशेषता अधिकांश लोकतंत्रों में आम है? तो कौन सी विशेषता? तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। उनके पास औपचारिक संविधान है, वे नियमित चुनाव कराते हैं, उनके पास राजनीतिक दल है। ये जो विशेषता है ये अधिकांश लोकतंत्रों में आम है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। लोकतंत्र जनता की, जनता के द्वारा और जनता के लिए सरकार है, किसके द्वारा कहा गया है? ये बहुत पूछा जाता है ये क्वेश्चन, इलेवेंथ ट्वेल्थ बुक में भी है ये, तो आपको याद रखना है, ए ऑप्शन करेक्ट है, अब्राहम लिंकन के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया था। लोकतंत्र का मूल परिणाम है, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका ए हो जाएगा, राजनीतिक, सामाजिक और आर्थिक, ये तीनों ही परिणाम है लोकतंत्र के। नियमित, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की पहचान है, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, लोकतंत्र नियमित, स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव की पहचान है। निम्नलिखित में से किस देश में तानाशाही की तुलना में लोकतंत्र को प्राथमिकता नहीं दी जाती है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, पाकिस्तान में तानाशाही की तुलना में लोकतंत्र को प्राथमिकता नहीं दी जाती है।
दो ग्रीक शब्द डेमो और क्रेटिया का अर्थ है, तो देखिए इसका अर्थ क्या हो जाएगा, तो ए ऑप्शन सही है, डेमो यानी लोग और क्रेटिया यानी सरकार, तो लोग सरकार, ठीक है, डेमो क्रेटिया का अर्थ हो जाएगा लोगों के द्वारा बनी हुई सरकार, तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सा एक लोकतंत्र में संघर्ष को हल करने का तरीका नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर हो जाएगा डी, सशस्त्र क्रांति, ये एक लोकतंत्र में संघर्ष को हल करने का तरीका नहीं है। बोलीविया के जल युद्ध के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो देखिए बी जो है ये सत्य नहीं है। एक राजनीतिक संघर्ष के कारण लोकप्रिय संघर्ष हुआ, ये बोलीविया के जल युद्ध के संबंध में सही नहीं है। निम्नलिखित में से कौन दबाव समूह है? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी, श्रमिक ट्रेड यूनियन, ठीक है, जो डी ऑप्शन है बिल्कुल करेक्ट है, श्रमिक ट्रेड यूनियन ये दबाव समूह है, ये आपको याद रखना है। नेपाल में अप्रैल 2006 के आंदोलन के परिणाम के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, माओवादी स्पष्ट बहुमत के साथ सत्ता में आए थे, ये नेपाल में 2006 के आंदोलन के परिणाम के संबंध में सत्य नहीं है। अप्रैल 2006 को नेपाल में आंदोलन शुरू करने का मुख्य उद्देश्य निम्नलिखित में से कौन सा था? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, लोकतंत्र को बहाल करने के लिए अप्रैल 2006 को नेपाल में आंदोलन शुरू किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा सार्वजनिक हित समूहों का उदाहरण है? देखिए इनमें से कौन सा है जो सार्वजनिक हित समूहों का उदाहरण है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, बामसेफ, ये सार्वजनिक हित समूहों का उदाहरण है। फेडकोर में शामिल है, फेडेकोर में शामिल है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा ए, इंजीनियर और पर्यावरणविद जैसे पेशेवर फेडेकोर में शामिल है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सार्वजनिक हित समूहों के बारे में सत्य नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उनकी प्रमुख चिंता उनके सदस्यों की बेहतरी और कल्याण है। ये सही नहीं है सार्वजनिक हित समूहों के बारे में, क्योंकि उन्हें सिर्फ अपने सदस्यों की चिंता नहीं रहती, बल्कि हर आ, सभी लोगों के हित के बारे में, सार्वजनिक हित के बारे में वो सोचते हैं, तो इसलिए डी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। किसी देश के लिए कानून बनाने में निर्णायक भूमिका कौन निभाता है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, पार्टियां किसी भी देश के लिए कानून बनाने में निर्णायक भूमिका पार्टियों द्वारा निभाई जाती है। नेपाल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो देखिए बी वाला कथन सत्य नहीं है। नेपाल में अप्रैल 2001 में एक असाधारण लोकप्रिय आंदोलन देखा गया था, ये वाला पॉइंट सही नहीं है। दबाव समूहों और राजनीतिक दलों के बीच निम्नलिखित में से कौन सा अंतर गलत है? तो देखिए कौन सा अंतर गलत है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन सही हो जाएगा। आप एक बार पूरे ऑप्शन जरूर पढ़ के देखना, क्योंकि जहां भी अंतर करना होता है तो हमें पढ़ के देखना चाहिए एक बार। दबाव समूहों को लोगों की सबसे कम चिंता होती है, जबकि पार्टियां पूरी तरह से लोगों पर निर्भर होती है। ये जो पॉइंट है ये गलत दिया हुआ है, तो ये आपको याद रखना है।
नेपाल का अंतिम राजा कौन था? Most important question. Correct option यहाँ पर बी हो जाएगा, राजा ज्ञानेंद्र, ये नेपाल के अंतिम राजा थे। कोचाम्बा शहर किस मुद्दे से संबंधित है? तो देखिए किस मुद्दे से संबंधित है, तो बी करेक्ट हो जाएगा, बोलीविया के जल युद्ध से संबंधित है कोचाम्बा शहर। 2006 में नेपाल में उभरे असाधारण लोकप्रिय आंदोलन के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, लोकतंत्र की बहाली के लिए ये जो आंदोलन था वो शुरू किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा बोलीविया का एक संगठन था जिसने स्थानीय पेशेवर इंजीनियर और पर्यावरणविद शामिल थे? तो कौन सा था वो? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर इसका बी हो जाएगा, फेडेकोर, जिसमें पेशेवर इंजीनियर और पर्यावरणविद शामिल थे। नेपाल के किस राजा ने लोकतांत्रिक शासन को स्वीकार करने से इनकार कर दिया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, राजा ज्ञानेंद्र ने लोकतांत्रिक शासन को स्वीकार करने से इनकार कर दिया था। सार्वजनिक हित समूहों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य है? तो देखिए कौन सा सत्य है, डी सत्य है, सामूहिक भलाई को बढ़ावा देना ये सार्वजनिक हित समूहों के बारे में सही है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। वर्ष 1990 में नेपाल में किस प्रकार की सरकार अपनाई गई? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, लोकतांत्रिक। वर्ष 1990 में नेपाल में लोकतांत्रिक सरकार अपनाई गई थी। फेडेकोर किस इसका उदाहरण है, किसका उदाहरण देखिए फेडेकोर, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, अनुभागीय हित समूह का उदाहरण है फेडेकोर। एक जनहित समूह का उद्देश्य बढ़ावा देना है, करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर देखिए ए, सामूहिक अच्छाई। एक जनहित समूह का उद्देश्य सामूहिक अच्छाई को बढ़ावा देना है। निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक दल 2006 में बोलीविया में सत्ता में आया? तो कौन सा दल था वो? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, सोशलिस्ट पार्टी, जो 2006 में बोलीविया में सत्ता में आई थी। नेपाल और बोलीविया में हुए दोनों संघर्षों में क्या समानता थी? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, दोनों ही मामले में संघर्ष में बड़े पैमाने पर लामबंदी शामिल थे, ये हो जाएगा ए ऑप्शन करेक्ट। अधिकार से क्या तात्पर्य है? तो करेक्ट ऑप्शन है बी, एक व्यक्ति का अन्य साथियों, समाज और सरकार पर दावा, यही अधिकार या राइट्स कहलाते हैं। दबाव समूहों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो ए जो है वो सत्य नहीं है, वे सीधे तौर पर दलगत राजनीति में लगे हुए हैं, ये दबाव समूहों के बारे में सत्य नहीं है। बोलीविया जल युद्ध का परिणाम क्या था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, बहुराष्ट्रीय कंपनी के साथ जल अनुबंध रद्द कर दिया गया और नगर पालिका को पुरानी दरों पर जल आपूर्ति बहाल कर दी गई, ये हुआ था बोलीविया जल युद्ध का परिणाम।
नेपाल में पहली बार लोकतंत्र कब स्थापित हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, 1990 में, 1990 में नेपाल में पहली बार लोकतंत्र स्थापित हुआ था। उन संग्रहों को क्या कहते हैं जो सरकारी नीतियों को प्रभावित करने का प्रयास करते हैं? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, उन्हें दबाव समूह कहा जाता है। नेपाल में लोकतंत्र कब लागू हुआ? तो देखिए कब लागू हुआ था, करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, 2008 में लोकतंत्र लागू हुआ था। देखिए पहली बार कब आया अगर पूछा गया तो 1990, लेकिन लागू कब हुआ तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा 2008 में। नेपाल के लोगों का संघर्ष किसके लिए प्रेरणा का स्रोत है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर सी हो जाएगा, ए और बी, पूरे विश्व के लिए, लोकतंत्र प्रेमियों के लिए नेपाल के लोगों का संघर्ष प्रेरणा का स्रोत है। लोकतंत्र की जड़ें मजबूत होने की क्या निशानी है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। लोकतंत्र का जनसंघर्ष के जरिए विकास होता है। सत्ताधारी और सत्ता में हिस्सेदारी चाहने वालों में संघर्ष, कुछ फैसले आम सहमति से भी हो जाएं, तो ये सभी पॉइंट सही है, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक राष्ट्रीय राजनीतिक दल है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, बहुजन समाज पार्टी, ये एक राष्ट्रीय राजनीतिक दल है। निम्न लोगों में से का एक समूह जो चुनाव लड़ने और सरकार में सत्ता हासिल करने के लिए एक साथ आते हैं तो उन्हें क्या कहा जाता है? तो देखिए बी हो जाएगा, राजनीतिक दल जो चुनाव लड़ने और सरकार में सत्ता हासिल करने के लिए एक साथ आते हैं, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। इनमें से किस राज्य में सीपीआईएम को मजबूत समर्थन प्राप्त है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, पश्चिम बंगाल को यहाँ पर मजबूत समर्थन प्राप्त है सीपीआईएम में। लोकतंत्र में अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में क्या किया जा सकता है? तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, वे अपने अधिकारों की रक्षा के लिए अदालतों का दरवाजा खटखटा सकते हैं। ये लोकतंत्र में अधिकारों के उल्लंघन की स्थिति में किया जा सकता है, तो बी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से चुनाव के दौरान पार्टियों द्वारा दीवार लेखन पर आधिकारिक रूप से प्रतिबंध लगा दिया है, तो किसने लगा दिया है? देखिए तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका सी हो जाएगा, चुनाव आयोग के द्वारा पार्टियों को दीवार लेखन पर आधिकारिक रूप से प्रतिबंध लगा दिया गया है, तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा कथन सही है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी यहाँ पर सही कथन है। देश में हर पार्टी को चुनाव आयोग के साथ पंजीकरण कराना होता है। आयोग सभी पक्षों के साथ समान व्यवहार करता है। यह बड़ी और स्थापित पार्टियों को कुछ विशेष सुविधाएं प्रदान करता है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा।
अल्बेनियाई लोगों की हत्याओं को रोकने के लिए अन्य देशों के हस्तक्षेप का क्या परिणाम हुआ? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका ए हो जाएगा। मिलोसेविक ने सत्ता खो दी और मानवता के खिलाफ अपराधों के लिए उन पर मुकदमा चलाया गया। तो ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा लोकतांत्रिक राज्य के लिए अच्छा विकल्प नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए है, एक दलीय प्रणाली। ये लोकतांत्रिक राज्य के लिए अच्छा विकल्प नहीं है। निम्नलिखित में से कौन भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता देता है? तो देखिए कौन देता है, करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, चुनाव आयोग के द्वारा भारत में राजनीतिक दलों को मान्यता दी जाती है। वे पार्टियां जिन्हें चुनाव चिन्ह का विशेष अधिकार तथा अन्य सुविधाएं दी जाती है कहलाते हैं। तो क्या कहलाते हैं? तो बी सही हो जाएगा, चुनाव आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त वो कहलाते हैं। तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। भारत जैसे देशों में चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवारों का चयन करते हैं, तो कौन चयन करता है उम्मीदवारों का? तो ए करेक्ट हो जाएगा, पार्टी के शीर्ष नेता चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवारों का चयन करते हैं। निम्नलिखित में से किस देश में एक दलीय प्रणाली है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर ए हो जाएगा, चाइना में या चीन में एक दलीय प्रणाली है। एक सरकार से अपेक्षा की जाती है कि वह अपनी नीतियों को डैश द्वारा अपनाई गई लाइन पर आधारित करेगी, तो किस पर? तो बी करेक्ट हो जाएगा, सत्तारूढ़ दल। एक सरकार से अपेक्षा की जाती है कि वह अपनी नीतियों को सत्तारूढ़ दल द्वारा अपनाई गई लाइन पर आधारित करेगी। निम्नलिखित में से कौन सा एक राजनीतिक दल का कार्य नहीं है? तो देखिए डी जो है सामाजिक सेवाएं प्रदान करना, ये एक राजनीतिक दल का कार्य नहीं है। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को इनमें से किस श्रेणी में रखा जा सकता है? तो ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मध्य मार्गी पार्टी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को रखा जा सकता है। निम्नलिखित में से किस राज्य में शिवसेना एक क्षेत्रीय राजनीतिक दल के रूप में मौजूद है? तो देखिए सभी को पता होगा, सी ऑप्शन करेक्ट है, महाराष्ट्र में शिवसेना एक क्षेत्रीय राजनीतिक दल के रूप में मौजूद है। किसी भी देश की पार्टी प्रणाली के संबंध में इनमें से कौन सा सत्य है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, कोई भी देश अपनी पार्टी प्रणाली नहीं चुन सकता, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है पार्टी प्रणाली के संबंध में। लोकतंत्र और अधिकारों के बीच संबंध के बारे में इनमें से कौन सा कथन अधिक मान्य है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, प्रत्येक देश जो अपने नागरिकों को अधिकार देता है वह लोकतंत्र है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। उस राजनीतिक दल का नाम बताएं जो जन आंदोलन से उभरा है, कौन सा राजनीतिक दल है वो? तो बी करेक्ट हो जाएगा, जनता दल। ये एक जन आंदोलन से उभरा हुआ राजनीतिक दल है। इनमें से किस पार्टी के पास राष्ट्रीय स्तर के राजनीतिक संगठन है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई भी नहीं, मतलब यहाँ पे कोई से भी राष्ट्रीय स्तर के राजनीतिक संगठन नहीं है।
गठबंधन का अर्थ बताइए, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। जब बहुदलीय प्रणाली में कई दल चुनाव लड़ने और सत्ता हासिल करने के उद्देश्य से एक साथ शामिल होते हैं तो इसे ही गठबंधन कहा जाता है। डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। राजनीतिक दलों का उदय सीधे तौर पर डैश के उद्भव से जुड़ा है, तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। प्रतिनिधि लोकतंत्र के उद्भव से जुड़ा हुआ है राजनीतिक दलों का उदय। मार्क्सवाद लेनिनवाद में विश्वास रखने वाली राजनीतिक पार्टी है, तो देखिए कौन सी पार्टी है जो मार्क्सवाद और लेनिनवाद में विश्वास रखती है? करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, जो मार्क्सवाद लेनिनवाद में विश्वास रखने वाली पार्टी है। बीजेपी की स्थापना कब हुई? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है। करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, 1980 में बीजेपी की स्थापना की गई थी। बहुदलीय प्रणाली के लाभों से संबंधित कथन का चयन करें, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। मतदाताओं को विकल्प प्रदान करता है, इसी बहुदलीय प्रणाली के लाभों से संबंधित कथन में यही सही हो जाएगा, क्योंकि देखिए जब बहुत सारे दल होंगे तो मतदाता के पास विकल्प ज्यादा होंगे कि इसको वोट कर दें या इसको वोट कर दें, तो इसलिए सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस दुनिया की सबसे पुरानी पार्टियों में से एक है, जिसकी स्थापना डैश में हुई थी, तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, 1885 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। बहुदलीय प्रणाली वाले देश का उदाहरण है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? सी, यानी कि भारत, हमारा प्यारा भारत, इसका करेक्ट आंसर है, जहां पे बहुदलीय प्रणाली है। ठीक है, तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। भारत में पार्टियां भारत के चुनाव आयोग के साथ पंजीकृत है, तो कितनी पार्टियां हैं वो? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, 750 से अधिक पार्टियां भारत के चुनाव आयोग के साथ पंजीकृत है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। राजनीतिक दलों को प्रतीक आवंटित किए जाते हैं, किसके द्वारा आवंटित किए जाते हैं प्रतीक? तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, चुनाव आयोग के द्वारा राजनीतिक दलों को प्रतीक आवंटित किए जाते हैं। सरकार इस आयु तक के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा प्रदान करने के लिए जिम्मेदार है, किस आयु तक के? तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को शिक्षा प्रदान करने के लिए जिम्मेदार है। एक मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल वहाँ है, तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, ये सभी भारत के चुनाव आयोग के साथ पंजीकृत है, को एक अद्वितीय चुनाव चिन्ह दिया गया, को चुनाव आयोग द्वारा मान्यता प्राप्त कुछ अन्य सुविधाएं मिलती है, वही मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल कहलाता है, मतलब डी ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। डैश और यूनाइटेड किंगडम दो पक्षीय प्रणाली के उदाहरण हैं, तो डैश में क्या आएगा? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका और यूनाइटेड किंगडम दो पक्षीय प्रणाली के उदाहरण हैं।
भारत में 2004 के संसदीय चुनाव में इनमें से कौन सा गठबंधन था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, मतलब कि राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, वाम मोर्चा, ये सभी शामिल थे, तो डी यानी कि उपरोक्त सभी करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सा दक्षिण अफ्रीका के संविधान द्वारा अपने नागरिकों के लिए गारंटीकृत नए अधिकार है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर भी डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, मतलब निजता का अधिकार, ऐसे पर्यावरण का अधिकार जो लोगों के स्वास्थ्य के लिए हानिकारक ना हो, पर्याप्त आवास तक पहुंच का अधिकार, ये सभी अधिकार दिए गए हैं, तो डी ऑप्शन यानी कि उपरोक्त सभी एकदम सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन बहुदलीय प्रणाली का उदाहरण है? तो देखिए कौन होगा, तो डी ऑप्शन करेक्ट है, उपरोक्त सभी, मतलब भारत, न्यूजीलैंड, कनाडा, ये सभी बहुदलीय प्रणाली का उदाहरण है। बहुजन समाज पार्टी बसपा काशीराम के नेतृत्व में डैश में गठित एक पार्टी है। तो देखिए कब गठित की गई है, तो डी ऑप्शन सही है, 1984 में काशीराम के नेतृत्व में गठित एक राष्ट्रीय पार्टी है बहुजन समाज पार्टी। निम्न में से कौन सा कथन पॉलिटिकल पार्टी के बारे में सही है? तो इनमें से कौन सा कथन सही हो जाएगा? तो डी ऑप्शन उपरोक्त में से कोई भी नहीं, मतलब एक भी कथन यहाँ पर सही नहीं है। एक बार आप सारे ऑप्शन पढ़ के जरूर देख लेना। किसी अधिकारी को उसकी व्यक्तिगत जानकारी के संबंध में प्रस्तुत किया गया हस्ताक्षरित दस्तावेज क्या है? तो देखिए क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट है, उसे समझौता या एग्रीमेंट कहा जाता है। संविधान में वर्णित शोषण का एक रूप यातायात है, इसका मतलब क्या है? मतलब ट्रैफिकिंग। तो देखिए बी सही हो जाएगा, इंसानों की खरीद फरोख्त यानी कि जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, इसका मतलब वो होता है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। सीपीआईएम के बारे में इनमें से कौन सा कथन गलत है? यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी के बारे में इनमें कौन सा कथन गलत है? तो देखिए डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, मतलब समाजवाद, धर्मनिरपेक्षता और लोकतंत्र का समर्थन करता है, साम्राज्य साम्राज्यवाद और सांप्रदायिकता का विरोध करता है, भारत में सामाजिक आर्थिक न्याय सुरक्षित करना चाहता है। ये सभी कथन सही है सीपीआईएम के बारे में, यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया मार्क्सवादी के बारे में, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। लोकतंत्र में राजनीतिक दल सबसे अधिक दिखाई देने वाली संस्थाएं हैं क्योंकि, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। लोकतंत्र में अधिकांश लोग राजनीतिक दलों के आलोचक नहीं हैं, इसलिए ये सबसे ज्यादा दिखाई देने वाली संस्थाएं हैं। भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी मार्क्सवादी सीपीआईएम की स्थापना डैश में हुई थी, तो कब हुई थी? तो बी ऑप्शन करेक्ट है, 1964 में सीपीआईएम की स्थापना की गई थी।
इनमें से किस उद्योग में बच्चों को काम करने से रोकने के लिए कानून बनाया गया है? तो देखिए किसमें रोकने से, तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी, यानी कि बीड़ी बनाना, पटाखे और माचिस, छपाई और रंगाई, इन सभी काम के लिए बच्चों को काम करने पर रोक लगाई गई है। तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। अस्पृश्यता की प्रथा के बारे में संविधान क्या कहता है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, दोनों ए और बी, मतलब इसे समाप्त कर दिया गया है, किसी भी रूप में इसका अभ्यास कानून द्वारा दंडनीय है। तो ए और बी दोनों सही हो जाएगा, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। निम्नलिखित में से कौन सी स्वतंत्रता भारतीय नागरिकों को उपलब्ध नहीं है? तो कौन सी स्वतंत्रता है वो? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, सशस्त्र क्रांति में भाग लेने की स्वतंत्रता ये भारतीय नागरिकों को उपलब्ध नहीं है। किस पार्टी को केवल चीन में शासन करने की अनुमति है? कौन सी पार्टी है वो? तो बी करेक्ट हो जाएगा, कम्युनिस्ट पार्टी को चीन में आ, केवल चीन में शासन करने की अनुमति है। दिए गए वर्गीकरण के अनुसार 2006 में भारत में राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त पार्टियां थी, तो कितनी थी उस टाइम पे मान्यता प्राप्त पार्टियां? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, 6। टोटल 6 मान्यता प्राप्त पार्टियां थी 2006 में। वैचारिक एकदलीय प्रणाली क्या है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, जबरदस्ती पर आधारित पार्टी वैचारिक एकदलीय प्रणाली कहलाती है। बेगार से क्या तात्पर्य है? देखिए पूछा जाता है ये क्वेश्चन, करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, श्रमिकों को बिना किसी वेतन के काम करने के लिए मजबूर करने की जो प्रथा है वही बेगार कहलाती है। संघीय व्यवस्था में केंद्र सरकार आदेश नहीं दे सकती, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, राज्य सरकार को। संघीय व्यवस्था में केंद्र सरकार राज्य सरकार को आदेश नहीं दे सकती। संघ सूची में उल्लेखित विषयों से संबंधित कानून कौन बना सकता है? देखिए संघ सूची पर कौन कानून बनाएगा, तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, संघ सूची पर केंद्र सरकार के द्वारा कानून बनाया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अधिकार मौलिक अधिकारों के अंतर्गत उपलब्ध नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन है डी, संपत्ति का अधिकार अब मौलिक अधिकार नहीं है। मूल अधिकार में हमको जब मूल अधिकार दिए गए थे मूल संविधान में इसका वर्णन था, लेकिन बाद में इसे हटा दिया गया, मतलब संपत्ति का अधिकार अब हमारा मूल अधिकार नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारत का केंद्र शासित प्रदेश बन गया? तो इनमें से कौन सा राज्य है वो? तो सी करेक्ट हो जाएगा, जम्मू एंड कश्मीर। ये पहले भारत का राज्य था जो अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है। संघीय सरकार की विशिष्ट विशेषता की पहचान करें, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, सरकारी शक्ति सरकार के विभिन्न स्तरों के बीच विभाजित है, यही संघीय सरकार की विशिष्ट विशेषता है। किस काल में देश के कई राज्यों में क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का उदय हुआ? कौन से काल में हुआ? तो ए ऑप्शन सही है, 1990 के बाद की अवधि में देश में कई राज्यों में क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का उदय हुआ था। भारत में किस स्तर की सरकार को अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है, केंद्र सरकार को अवशिष्ट विषयों पर कानून बनाने की शक्ति प्राप्त है।
अवशिष्ट शक्तियों से क्या तात्पर्य है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। वे विषय जो किसी सूची के अंतर्गत नहीं आते हैं वही अवशिष्ट शक्तियां कहलाते हैं। तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। ग्राम पंचायत के मुखिया को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो बी ऑप्शन सही है, सरपंच। ग्राम पंचायत के मुखिया को सरपंच कहा जाता है। संघीय व्यवस्था के मूल उद्देश्य क्या है? देखिए इनमें से सही क्या हो जाएगा? देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, दोनों ए और बी। संघीय व्यवस्था के मूल उद्देश्य क्या है? तो डी ऑप्शन सही है, देश की एकता की रक्षा करना और उसे बढ़ावा देना और क्षेत्रीय विविधता को समायोजित करने के लिए। तो ए और बी दोनों सही हो जाएगा, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। भारत का संविधान मूल रूप से प्रदान किया गया, तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर इसका हो जाएगा ए, सरकार की दो स्तरीय प्रणाली। भारत का जो संविधान मूल रूप से सरकार की दो स्तरीय प्रणाली को प्रदान करता है। गलत कथन चुने तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। बेल्जियम 1993 में संघीय स्वरूप से एकात्मक शासन स्वरूप में स्थानांतरित हो गया, ये वाला जो पॉइंट है ये गलत है। इनमें इनमें से कौन सी भारत में स्वतंत्रता का अधिकार के अंतर्गत मिलने वाली स्वतंत्रता नहीं है? तो देखिए कौन सी हो जाएगी, बी ऑप्शन करेक्ट है। लोगों को सरकार के खिलाफ विद्रोह करने के लिए उकसाने की स्वतंत्रता, ये भारत में स्वतंत्रता के अधिकार के अंतर्गत मिलने वाली स्वतंत्रता नहीं है। तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। सरकार के तीसरे स्तर को क्या कहा जाता है? बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, स्थानीय स्वशासन कहा जाता है सरकार के तीसरे स्तर को। भारत के संविधान द्वारा किस भाषा को राष्ट्रीय भाषा के रूप में मान्यता दी गई है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। देखिए जो भारत की कोई भी राष्ट्रीय भाषा नहीं है, हिंदी भी भारत की राजभाषा है ना कि राष्ट्रीय भाषा। तो आपको याद रखना है यहाँ पर कि डी ऑप्शन यहाँ पर एकदम करेक्ट है कि इनमें से कोई भी नहीं। संविधान संशोधन 1992 के आधार पर इनमें से कौन सा गलत है? तो देखिए ए ऑप्शन गलत हो जाएगा। एक चौथाई पद महिलाओं के लिए आरक्षित है, ये गलत है। एक तिहाई पद महिलाओं के लिए आरक्षित किए गए हैं चुनाव में, ये सही है, लेकिन एक चौथाई दिया हुआ है यहाँ पर, इसलिए ये ऑप्शन गलत है। सामाजिक विभाजन से निपटने के लिए लोकतंत्र के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो देखिए यहाँ पर डी सही नहीं है, मतलब लोकतंत्र में राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के कारण सामाजिक विभाजन राजनीति में परिलक्षित होता है, ये वाला जो ऑप्शन है ये करेक्ट नहीं है। तो आपको याद रखना है कि यहाँ पर हमारे क्वेश्चन का करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। लोकतंत्र का अर्थ है, तो देखिए लोकतंत्र का अर्थ क्या होता है, तो यहाँ पर सही हो जाएगा सी, लोगों के लिए शासन ही लोकतंत्र होता है।
यदि कोई सरकार अपने नागरिकों को निर्णय की प्रक्रिया की जांच करने का अधिकार और साधन प्रदान करती है तो यहाँ है एक, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, एक जवाबदेह सरकार। ठीक है, एक जवाबदेह सरकार होती है जो नागरिकों को निर्णय की प्रक्रिया की जांच करने का अधिकार और साधन प्रदान करती है। महिलाओं के साथ समान व्यवहार लोकतांत्रिक समाज का एक आवश्यक घटक है। इसका मतलब है कि, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। अब महिलाओं के लिए अपने अधिकारों के लिए कानूनी रूप से संघर्ष करना आसान हो गया है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। तानाशाही का अर्थ है, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, कुछ लोगों द्वारा जो शासन होता है वही तानाशाही कहलाता है। संघवाद क्या है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, सरकार का वह रूप जिसमें सत्ता केंद्रीय और व्यक्तिगत राज्यों या प्रांतों के बीच साझा की जाती है वही संघवाद कहलाता है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। बेल्जियम सरकार के एकात्मक स्वरूप से स्थानांतरित हो गया, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका बी हो जाएगा, संघीय स्वरूप में। देखिए बेल्जियम सरकार पहले एकात्मक स्वरूप में थी, बाद में ये संघीय स्वरूप में स्थानांतरित हो गई, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। दो प्रकार के मार्ग हैं जिनके माध्यम से संघों का गठन किया गया, वह कौन से दो मार्ग हैं? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका सी हो जाएगा, उपरोक्त दोनों। मतलब एक मार्ग में स्वतंत्र राज्यों को एक बड़ी इकाई बनाने के लिए एक साथ आना शामिल है, दूसरा मार्ग वह है जहां एक बड़ा देश अपनी शक्तियों को राज्यों और राष्ट्रीय सरकार के बीच विभाजित करने का निर्णय लेता है। तो ए और बी दोनों सही है, मतलब सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन संघवाद की प्रमुख विशेषताओं में से एक नहीं है? तो देखिए डी जो है ये करेक्ट हो जाएगा, सरकार के किसी एक स्तर द्वारा संविधान को एक तरफा बदला जा सकता है, ये संघवाद की प्रमुख विशेषताओं में से एक नहीं है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। सत्ता की साझेदारी के किस रूप को आमतौर पर संघवाद कहा जाता है? करेक्ट ऑप्शन है बी, शक्ति का ऊर्ध्वाधर विभाजन, इसे सत्ता की साझेदारी के रूप में आमतौर पर संघवाद कहा जाता है। एकात्मक सरकार के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा गलत है? तो देखिए डी वाला जो ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा। राज्य सरकारों की शक्तियों की गारंटी संविधान द्वारा दी गई है, ये एकात्मक सरकार के संबंध में गलत कथन है। गलत कथन चुने तो देखिए यहाँ पर गलत कथन, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। संघीय व्यवस्था में राज्य सरकार केंद्र सरकार के प्रति जवाबदेह होती है, ये गलत कथन है, आपको याद रखना है, डी ऑप्शन हमारे लिए एकदम करेक्ट हो जाएगा। संघीय व्यवस्था में राजस्व के स्रोतों के संबंध में क्या सत्य है? तो देखिए क्या सत्य होगा यहाँ पर, सी करेक्ट हो जाएगा। सरकार के प्रत्येक स्तर के लिए राजस्व के स्रोत इसकी वित्तीय स्वायत्तता सुनिश्चित करने के लिए स्पष्ट रूप से निर्दिष्ट हैं, तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट है संघीय व्यवस्था में राजस्व के स्रोतों के संबंध में। संघवाद में शक्ति विभिन्न घटक इकाइयों के बीच विभाजित होती है, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका ए हो जाएगा, केंद्रीय प्राधिकरण।
लोकतंत्र निर्णय लेने के संबंध में क्या सुनिश्चित करता है? तो क्या सुनिश्चित करता है हमें बताना है, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा ए, पारदर्शिता की प्रक्रिया को सुनिश्चित करता है लोकतंत्र निर्णय लेने के संबंध में। लोकतांत्रिक सरकार गैर लोकतांत्रिक सरकार से बेहतर है क्योंकि, तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, ये सरकार का एक वैध रूप है, इसलिए लोकतांत्रिक सरकार गैर लोकतांत्रिक सरकार से बेहतर है। किस देश ने विभिन्न आबादी के बीच सफलतापूर्वक बातचीत की है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका हो जाएगा सी, बेल्जियम, जिसने विभिन्न आबादी के बीच सफलतापूर्वक बातचीत की है। लोकतंत्र के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, निर्णय लेना तेज और तेज है, ये लोकतंत्र के बारे में ये सत्य नहीं है कि निर्णय लेना, डिसीजन लेना यहाँ पे बहुत तेज है, तो ऐसा नहीं होता है, लोकतंत्र में डिसीजन में बहुत टाइम लगता है। निम्नलिखित में से किसकी आर्थिक वृद्धि और विकास दर अधिक है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, तानाशाही की आर्थिक वृद्धि और विकास दर बहुत अधिक है। निम्नलिखित कथनों पर विचार करें, इनमें से कौन सा गैर लोकतांत्रिक शासन के लिए सही नहीं है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन करेक्ट है, व्यक्तिगत गरिमा के सिद्धांत को कानूनी बल प्राप्त है, तो ऐसा नहीं होता है गैर लोकतांत्रिक शासन में, तो सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन सी लोकतंत्र की विशेषता नहीं है? देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, सत्ता पर एक अधिकार, ये लोकतंत्र की विशेषता नहीं है। राष्ट्रवादियों और ब्रिटेन सरकार के बीच कब समझौता हुआ? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, 1998 में राष्ट्रवादियों और ब्रिटेन सरकार के बीच समझौता हुआ था। इनमें से कौन तानाशाही की विशेषता नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर ए हो जाएगा, नागरिकों की समानता, ये तानाशाही की विशेषता नहीं है। लोकतंत्र को तानाशाही की तुलना में सरकार का बेहतर रूप क्यों माना जाता है? तो देखिए इसका करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, ये समानता को बढ़ावा देता है और व्यक्ति की गरिमा को बढ़ाता है, इसलिए लोकतंत्र को तानाशाही की तुलना में सरकार का बेहतर रूप माना जाता है। संयुक्त राज्य अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन कब हुआ? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 1954 से 1968 तक संयुक्त राज्य अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन हुआ था। अपेक्षित परिणामों के आधार पर लोकतंत्र को मापने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी प्रथाओं और संस्थानों की तलाश की जाएगी? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, नियमित स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव, प्रमुख नीतियों पर खुली सार्वजनिक बहस, नागरिकों को सरकार के बारे में जानकारी का अधिकार। तो यहाँ पर देखिए डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा।
देश का आर्थिक विकास किस कारक पर निर्भर करता है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी होगा, सभी विकल्प, यानी कि अन्य देशों के साथ सहयोग, जनसंख्या का आकार, वैश्विक स्थिति, इन सभी पर देश का आर्थिक विकास निर्भर करता है, इसलिए डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। वह सरकार जो मानदंडों और उचित प्रक्रिया का पालन करके निर्णय लेती है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, वो एक पारदर्शी सरकार कहलाती है। किस प्रकार की सरकार द्वारा लिए गए निर्णय लोगों को अधिक स्वीकार और अधिक प्रभावी होने की संभावना होती है? तो करेक्ट ऑप्शन है ए, लोकतांत्रिक सरकार द्वारा लिए गए निर्णय लोगों को अधिक स्वीकार और अधिक प्रभावी होने की संभावना होती है, तो ए ऑप्शन एकदम करेक्ट है। एक लोकतांत्रिक सरकार है, तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, यानी कि एक लोकतांत्रिक सरकार एक जवाबदेह सरकार है, एक उत्तरदायी सरकार है और एक वैध सरकार है, मतलब कि डी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। लोकतंत्र बेहतर है क्योंकि यहाँ, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, सभी विकल्प, मतलब नागरिकों के बीच समानता को बढ़ावा देता है, व्यक्ति की गरिमा को बढ़ाता है, निर्णय लेने की गुणवत्ता में सुधार करता है, ये सभी पॉइंट सही है, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए कौन सा कथन सही हो जाएगा, सी कथन एकदम सही है। कोई भी शासन विभिन्न समूहों के बीच संघर्षों को पूरी तरह और स्थायी रूप से हल नहीं कर सकता, ये सही है बिल्कुल, तो आपको सी ऑप्शन यहाँ पर याद रखना है। भारत में लोकतंत्र की शुरुआत कब हुई? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, करेक्ट ऑप्शन है बी, 1950 यानी कि 1950 में भारत में लोकतंत्र की शुरुआत हुई थी। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? देखिए जितने कथन वाले क्वेश्चन है एक बार आप जरूर रीड करना, उसके बाद ही आंसर इसका लगाना। देखिए निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, तो यहाँ पर डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, मतलब दोनों ए और बी। अधिकांश लोकतंत्र में संविधान होते हैं, चुनाव होते हैं, पार्टियां होती हैं और वे नागरिकों को अधिकार की गारंटी देते हैं। लोकतंत्र अपनी सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक उपलब्धियों के मामले में एक दूसरे से बहुत अलग है, तो डी ऑप्शन यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश आय की असमानता में शीर्ष पर है? सो तो कौन सा देश है वो? तो देखिए सी हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका, जो आय की असमानता में शीर्ष स्थान पर है। यह आपको जरूर से याद रखना है। उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड के बीच सामाजिक विभाजन की समस्या क्या है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। दोनों मुख्य रूप से ईसाई हैं, लेकिन कैथोलिक और प्रोटेस्टेंट के बीच विभाजित हैं, मतलब वहां पे सभी ईसाई रहते हैं लेकिन दो अलग ग्रुपों में वो बटे हुए हैं, उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड में।
लोकतंत्र में निर्णय लेने और कार्यान्वयन में देरी क्यों होती है? तो इसका कारण क्या है? तो देखिए सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लोकतंत्र विचार विमर्श और बातचीत के विचार पर आधारित है, इसलिए इसमें निर्णय लेने में थोड़ी देरी हो जाती है। लोकतंत्र में किस प्रकार का चुनाव होना चाहिए? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। सभी विकल्प मुफ्त होना चाहिए, निष्पक्ष होना चाहिए और नियमित होना चाहिए, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। लोकतंत्र के संदर्भ में लोकतंत्र द्वारा सफलतापूर्वक क्या किया जाता है? तो क्या किया जाता है? तो डी ऑप्शन सही हो जाएगा। राजनीतिक असमानता के विचार को खारिज कर दिया जाता है। डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। किस ओलंपिक में दो एथलीटों द्वारा नस्लीय भेदभाव और नागरिक अधिकारों का मुद्दा उठाया गया था? तो देखिए सी ऑप्शन सही हो जाएगा। मैक्सिको ओलंपिक में दो एथलीटों द्वारा नस्लीय भेदभाव और नागरिक अधिकारों का मुद्दा उठाया गया था। निम्नलिखित में से कौन सी श्रीलंकाई तमिलों की प्रारंभिक मांगों में से एक नहीं है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा डी, एक स्वतंत्र तमिल इलम राज्य का निर्माण, ये इनकी प्रारंभिक मांगों में से एक नहीं थी। अधिकांश सिंगली भाषी लोग हैं तो कौन से हैं वो? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा बौद्ध, मतलब अधिकांश जो सिंगली भाषी लोग हैं वो बौद्ध धर्म वाले हैं। 1956 में पारित एक अधिनियम द्वारा किस भाषा को श्रीलंका की एकमात्र आधिकारिक भाषा घोषित कर दिया गया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। सिंघल को 1956 में पारित एक अधिनियम द्वारा श्रीलंका की एकमात्र आधिकारिक भाषा घोषित कर दिया गया। 1950 और 1960 के दशक के दौरान बेल्जियम में डच भाषी और फ्रेंच भाषी समुदाय के बीच तनाव क्यों पैदा हुआ? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। अल्पसंख्यक फ्रांसीसी भाषी समुदाय बहुसंख्यक डच भाषी समुदाय की तुलना में अधिक समृद्ध और शक्तिशाली थे, इसलिए उनके बीच या उनके समुदायों के बीच तनाव पैदा हो गया था। निम्नलिखित में से किस देश में शक्तियों का संघीय विभाजन है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, ए और बी, मतलब भारत और बेल्जियम दोनों में ही शक्तियों का संघीय विभाजन है। शक्तियों का बंटवारा ना करने से होता है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, बी और सी दोनों। बहुसंख्यकों का अत्याचार और अल्पसंख्यकों का उत्पीड़न, लोकतंत्र की मूल भावना की उपेक्षा, ये होता है यदि शक्ति का बंटवारा ना किया जाए तो। गलत कथन चुने, तो देखिए इनमें से गलत कथन कौन सा हो जाएगा? तो बी कथन गलत है। दोनों ने सत्ता साझाकरण के प्रश्न को समान रूप से निपटाया है। दोनों मतलब कौन की बात हो रही है? श्रीलंका और बेल्जियम दोनों की बात हो रही है, तो दोनों ने अब समान रूप से निपटाया है, ये गलत कथन है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा शक्तियों के संघीय विभाजन के पहलुओं में से एक नहीं है? तो देखिए डी सही हो जाएगा। शक्तियों का कोई ऊर्ध्वाधर विभाजन नहीं है, ये शक्तियों के संघीय विभाजन के पहलुओं में से एक नहीं है।
कार्यालय ज्ञापन से क्या तात्पर्य है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, भारत सरकार द्वारा जारी आदेश कार्यालय ज्ञापन कहलाता है। सत्ता की साझेदारी अच्छी है क्योंकि, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, यह सामाजिक समूहों के बीच संघर्ष की संभावना को कम करता है, इसीलिए सत्ता की साझेदारी अच्छी है। 1970 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच बेल्जियम के संविधान में कितनी बार संशोधन किया गया? ये भी बहुत पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, चार बार। 1970 से उन्नीस सौ तिरानवे के बीच बेल्जियम के संविधान में चार बार संशोधन किया गया। निम्नलिखित में से किस वर्ष में श्रीलंका एक स्वतंत्र देश के रूप में उभरा? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 1948 में श्रीलंका एक स्वतंत्र देश के रूप में उभरा था। निम्नलिखित में से कौन सी भाषा बेल्जियम में नहीं बोली जाती है? तो कौन सी भाषा है वो? तो देखिए सी सही हो जाएगा, डैनिश भाषा जो है ये बेल्जियम में नहीं बोली जाती है। आधुनिक लोकतंत्रों में सत्ता को निम्नलिखित तरीकों से साझा किया जा सकता है। तो करेक्ट ऑप्शन डी उपरोक्त सभी, सरकार के विभिन्न अंगों के बीच, विभिन्न स्तरों के बीच, विभिन्न सामाजिक समूहों के बीच, मतलब ये तीनों ही सही है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। बेल्जियम में सामुदायिक सरकार का चुनाव कौन करता है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, केवल एक भाषा समुदाय से संबंधित लोग बेल्जियम में सामुदायिक सरकार का चुनाव करते हैं। ब्रुसेल्स में निम्नलिखित में से कौन सा समुदाय बहुसंख्यक था? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, फ्रेंच भाषी समुदाय ब्रुसेल्स में बहुसंख्यक था। निम्नलिखित में से किस देश में बहुसंख्यकवाद के सिद्धांत के कारण गृह युद्ध हुआ? तो किसमें हुआ था ये गृह युद्ध? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, श्रीलंका में बहुसंख्यकवाद के सिद्धांत के कारण गृह युद्ध हुआ था। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो देखिए सी वाला जो है ये सत्य नहीं है। श्रीलंका में तमिलों द्वारा आबादी वाले प्रांतों को अधिक स्वायत्तता की मांग कर दी गई थी, ये वाला जो कथन है ये सही नहीं है। बेल्जियम में आमतौर पर कौन सी दो भाषाएं बोली जाती है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर देखिए सी हो जाएगा, फ्रेंच और डच, ये दो भाषाएं बेल्जियम में मुख्य रूप से बोली जाती है। बेल्जियम में निम्नलिखित में से किस जातीय समूह की जनसंख्या सबसे अधिक है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, फ्लेमिश जाति की जनसंख्या यहाँ पर सबसे अधिक है। सरकार के उच्च एवं निम्न स्तरों के बीच शक्तियों का विभाजन कहलाता है, तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, इसे ऊर्ध्वाधर विभाजन कहा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा सत्ता साझेदारी का वैध कारण नहीं है? तो ए ऑप्शन सही है, बहुसंख्यकवाद के लिए ये जो है ये सत्ता साझेदारी का वैध कारण नहीं है।
अन्य समुदायों की मांगों को समायोजित ना करने का इनमें से कौन सा उदाहरण है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर इसका डी हो जाएगा, ए और बी दोनों, मतलब श्रीलंका और युगोस्लाविया ये दोनों अन्य समुदायों की मांगों को समायोजित ना करने का उदाहरण है। तो यहाँ पर डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। डेमोक्रेसी शब्द ग्रीक शब्द डैश से आया है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी है, डेमोक्रेटिया। डेमोक्रेसी शब्द डेमोक्रेटिया से आया है। लोकतंत्र हमें अपनी गलतियां सुधारने की अनुमति कैसे देता है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, शासकों को बदला जा सकता है, इस तरीके से लोकतंत्र हमें अपनी गलतियां सुधारने की अनुमति देता है। लोकतंत्र सरकार का वह रूप है जो, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, लोगों को अपने शासकों को चुनने की अनुमति देता है, वही लोकतंत्र का सरकार का रूप है। तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। किसी भी समाज में लोगों के विचारों और हितों में मतभेद होना स्वाभाविक है। इन संघर्षों से निपटने का एक बेहतर तरीका है, तो देखिए क्या हो जाएगा बेहतर तरीका, सी ऑप्शन सही है, सभी को समान अवसर प्रदान करके लोगों के विचारों और हितों में जो मतभेद है वो स्वाभाविक है। इन संघर्षों से निपटने के लिए सभी को क्या करना चाहिए, समान अवसर प्रदान करना चाहिए। लोकतंत्र में तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर देखिए सी हो जाएगा, दोनों ए और बी। केवल लोगों द्वारा चुने गए नेताओं को ही देश पर शासन करना चाहिए। लोगों को विचार व्यक्त करने की स्वतंत्रता, संगठित होने की स्वतंत्रता और विरोध करने की स्वतंत्रता होनी चाहिए। तो ए और बी दोनों सही है, मतलब सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। इनमें से कौन लोकतंत्र के व्यापक अर्थ का उदाहरण नहीं है? तो देखिए सी ऑप्शन, किसी भी शादी की योजना में कोई दखल नहीं देना, ये लोकतंत्र के व्यापक अर्थ का उदाहरण नहीं है। लोकतंत्र का सर्वत्र विस्तार हुआ, कब हुआ देखिए, तो करेक्ट ऑप्शन है बी, बीसवीं सदी में लोकतंत्र का सर्वत्र विस्तार हुआ है। भारतीय राजनीति व्यवस्था में कौन सी संस्था प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, ग्राम सभा। ये भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है। उत्तरी अमेरिका में ब्रिटिश उपनिवेशों ने स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर दिया। देखिए कब कर दिया, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 1776 में। आपको याद रखना है, उत्तरी अमेरिका ने ब्रिटिश उपनिवेशों ने स्वयं को स्वतंत्र घोषित कर दिया था, तो 1776 एकदम करेक्ट ऑप्शन है। हमारे समय में लोकतंत्र का सबसे आम रूप है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, प्रतिनिधि लोकतंत्र। ये हमारे समय में लोकतंत्र का सबसे आम रूप है। घाना कब स्वतंत्र हुआ? देखिए ये भी डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 1957 में घाना स्वतंत्र हुआ था। ब्लैक पावर आंदोलन कब तक चला? मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। देखिए इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, 1975। जो ब्लैक पावर आंदोलन है वो 1966 से स्टार्ट हुआ था और 1975 तक ये चला था। तो आपको याद रखना है कि ये कब तक चला, तो 1975 तक चला था।
1999 में पाकिस्तान में सैन्य तख्ता पलट का नेतृत्व किसने किया? तो देखिए किसने किया था इनमें से, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। परवेज मुशर्रफ के द्वारा 1999 में पाकिस्तान में सैन्य तख्ता पलट का नेतृत्व किया गया था। 2005 तक लगभग कितने देशों में बहुदलीय चुनाव हो रहे थे? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, लगभग 140 देशों में बहुदलीय चुनाव हो रहे थे 2005 तक। एक व्यक्ति एक वोट का अर्थ है, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। एक व्यक्ति के पास एक वोट होता है और प्रत्येक वोट का एक मूल्य होता है, ये इसका अर्थ है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। दुनिया के किसी भी देश के सबसे बड़े साहूकारों में से एक है, तो इनमें से कौन सा करेक्ट है? तो ए ऑप्शन यानी कि यूएसए यहाँ पर एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। 1973 में चिली में सैन्य तख्ता पलट का नेतृत्व किसने किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, जनरल अगस्टो पिनोशे के द्वारा 1973 में चिली में सैन्य तख्ता पलट का नेतृत्व किया गया था। जनवरी 2006 में चिली के राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, मिशेल बाचलेट को जनवरी 2006 में चिली के राष्ट्रपति के रूप में चुना गया था। सद्दाम हुसैन इराक के राष्ट्रपति कब बने? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। देखिए 1979 में सद्दाम हुसैन इराक के राष्ट्रपति बने थे। विरोध करने वालों को अपना समर्थन दिखाने के लिए मैक्सिको ओलंपिक के सुपर समारोह के दौरान अमेरिकी एथलीट पीटर नॉर्मन, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। तो पीटर नॉर्मन ने मानव अधिकार वेज पहना था। ये क्वेश्चन भी देखिए पूछा गया है, तो आपको याद रखना है क्योंकि बुक में ये दिया गया है। अलेंदे चिली की सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक नेता थे। उन्होंने राष्ट्रपति चुनाव में पॉपुलर यूनिटी गठबंधन को किस वर्ष जीत दिलाई? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, 1970 में उन्होंने पॉपुलर यूनिटी गठबंधन को जीत दिलाई थी। यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज से क्या तात्पर्य है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, सभी वयस्कों को वोट देने का अधिकार है, यही यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी होता है। चीनी सरकार को लोकतांत्रिक सरकार क्यों नहीं कहा जा सकता जबकि वहां चुनाव होते हैं? तो देखिए इसका कारण क्या है, तो डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। सरकार हमेशा कम्युनिस्ट पार्टी द्वारा ही बनाई जाती है, इसलिए इसे लोकतांत्रिक सरकार नहीं कहा जाता। भले ही वहां पर चुनाव होते हैं तब भी इसे लोकतांत्रिक सरकार नहीं कहेंगे। स्वतंत्रता के बाद घाना के पहले प्रधानमंत्री और फिर राष्ट्रपति कौन बने? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, जोमो केन्याटा ये घाना के पहले प्रधानमंत्री और फिर राष्ट्रपति बने थे। 1930 में अपनी स्वतंत्रता के बाद से 2000 तक मैक्सिको में किस पार्टी ने हमेशा चुनाव जीता? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा सी, संस्थागत क्रांतिकारी पार्टी ने आ, हमेशा चुनाव जीता है 2000 तक मैक्सिको में। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है।
चिली में सैन्य शिविर का नेतृत्व किया गया था, किसके द्वारा किया गया था? तो सी ऑप्शन करेक्ट है, जनरल मानिक शाह के द्वारा चिली में सैन्य शिविर का नेतृत्व किया गया था। उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड में प्रमुख धार्मिक समूह का नाम बताइए। तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, ईसाई धर्म। उत्तरी आयरलैंड और नीदरलैंड दोनों में ही जो धार्मिक धर्म चलता है वो कौन सा धर्म है? ईसाई धर्म। जनमत संग्रह कराने के निर्णय के बाद पिनोशे की सैन्य तानाशाही कब समाप्त हो गई? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, 1988 में जनमत संग्रह कराने के बाद पिनोशे की सैन्य तानाशाही समाप्त हो गई थी। जिम्बाब्वे की आज़ादी के बाद से किस पार्टी ने शासन किया और उसका शासक कौन है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका ए हो जाएगा, जेएनयू पीएफ ने शासन किया और रॉबर्ट मुगाबे उसके शासक थे। सैन्य शासन के बाद चिली ने आयोजित किया, तो क्या आयोजित किया था? तो ए करेक्ट हो जाएगा, चार राष्ट्रपति चुनाव जिनमें विभिन्न राजनीतिक दलों ने भाग लिया था। संयुक्त राष्ट्र के उस निकाय का नाम बताइए जो संसद की तरह कार्य करता है। तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? ए ऑप्शन करेक्ट है, महासभा। ये संयुक्त राष्ट्र का वो निकाय है जो संसद की तरह कार्य करता है। जनरल बाचलेट की बेटी मिशेल बाचलेट किस वर्ष चिली की राष्ट्रपति चुनी गई? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, 2006 में मिशेल बाचलेट चिली की राष्ट्रपति चुनी गई थी। नागरिकों को मूल अधिकार प्रदान करने के लिए इनमें से कौन सी विशेषता आवश्यक है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। नागरिकों को सोचने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए, संघ बनाने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए, विरोध जताने के लिए स्वतंत्र होना चाहिए। मतलब सभी ऑप्शन सही है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। मिशेल रक्षा मंत्री बनने वाली पहली महिला बनी, कहाँ की महिला? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, लैटिन अमेरिका की रक्षा मंत्री बनने वाली ये पहली महिला थी मिशेल। सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्यों के नाम बताइए, ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है। डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा, अमेरिका, फ्रांस, ब्रिटेन, रूस और चीन, ये सुरक्षा परिषद के पांच स्थायी सदस्य हैं। 1980 में पॉलिश पर किसका शासन था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, पॉलिश यूनाइटेड वर्कर्स पार्टी के द्वारा 1980 में पॉलिश पर शासन किया गया था। नागरिकों को मूल अधिकार प्रदान करने के लिए इनमें से कौन सी विशेषता आवश्यक है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। तो ये आपको याद रखना है।
वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के संबंध में इनमें से कौन सा असत्य है? तो सी वाला जो है वो असत्य हो जाएगा। कोई इसका उपयोग लोगों को सरकार के खिलाफ भड़काने के लिए कर सकता है। ये वाला जो कथन है ये असत्य है वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के संबंध में। कानून के शासन के तहत इनमें से किसकी अनुमति है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा। प्रधानमंत्री को संविधान का उल्लंघन करने पर दंडित किया जा सकता है, ये कानून के शासन के तहत अनुमति दी गई है। जिम्बाब्वे के मामले में इनमें से कौन सा कथन सही है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका डी हो जाएगा, दोनों बी और सी। लोकप्रिय सरकारें अलोकतांत्रिक हो सकती है, लोकप्रिय नेता निरंकुश हो सकते हैं, ये दोनों ही पॉइंट सही है, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। पोलैंड में सरकार को निम्नलिखित सरकार द्वारा समर्थित समर्थन प्राप्त है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका डी हो जाएगा, यूएसएसआर। पोलैंड में सरकार को यूएसएसआर सरकार द्वारा समर्थित समर्थन प्राप्त है। विश्व बैंक का अध्यक्ष सदैव से रहा है, तो कौन रहा है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, यूएसए। ये हमेशा से विश्व बैंक का अध्यक्ष रहा है। चुनावी प्रतिस्पर्धा कैसे काम करती है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा। यदि वे अपने काम से मतदाताओं को संतुष्ट करने में विफल रहते हैं तो वे दोबारा जीत नहीं पाएंगे, ऐसे चुनावी प्रतिस्पर्धा काम करती है। कानून के शासन के तहत इनमें से किसकी अनुमति है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। संविधान का उल्लंघन करने पर प्रधानमंत्री को दंडित किया जा सकता है, ये कानून के शासन के तहत इसकी अनुमति दी गई है। निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति लोकतांत्रिक है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर डी हो जाएगा। दक्षिण अफ्रीका की अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस ने एक संविधान बनाया जिससे अपने नागरिकों को सबसे व्यापक अधिकार दिए, तो डी ऑप्शन एक लोकतांत्रिक स्थिति को दर्शाता है, तो वो एकदम करेक्ट हो जाएगा। सरकार के किस अंग को नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करना आवश्यक है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, स्वतंत्र न्यायपालिका को नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करना आवश्यक है। दिसंबर में जनरल जारुजेल्स्की द्वारा किस वर्ष पोलैंड में मार्शल लॉ लगाया गया था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, 1981 में पोलैंड में मार्शल लॉ लगाया गया था। सॉलिडेरिटी ने सीनेट की सभी 100 सीटों पर चुनाव लड़ा और कितनी सीट पर जीत हासिल करी? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, उनमें से 99 सीटों पर जीत हासिल करी थी सॉलिडेरिटी ने। लोकतंत्र की कुछ कमियां हैं, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, अस्थिरता और देरी, भ्रष्टाचार और पाखंड, राजनेता आपस में लड़ रहे हैं, ये सभी कमियां हैं लोकतंत्र की, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। पोलैंड में किस देश ने निरंकुश सरकार का समर्थन और नियंत्रण किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, रूस ने पोलैंड में निरंकुश सरकार का समर्थन और नियंत्रण किया था।
संवैधानिक कानून क्या है? करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, संविधान में दिए गए प्रावधान, यही संवैधानिक कानून कहलाते हैं। निम्नलिखित में से किससे लोकतंत्र का प्रसार नहीं होता? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, विदेशी देश द्वारा आक्रमण से लोकतंत्र का प्रसार नहीं होता है। कानून के शासन के तहत इनमें से किसकी अनुमति है? तो देखिए रिपीटेड क्वेश्चन है, ए ऑप्शन सही है, ये आप पढ़ लेना है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना क्यों की गई? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, जरूरत पड़ने पर सदस्य देशों की सरकारों को धन उधार देता है, इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष की स्थापना की गई थी। किस काल में चीन को विश्व के सबसे भीषण अकालों में से एक का सामना करना पड़ा? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, 1958 से 61 के टाइम पर चीन को भीषण अकालों में से एक का सामना करना पड़ा था। घानावास के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर बी हो जाएगा, नक्रूमा, ये घानावास के प्रथम प्रधानमंत्री थे। लोकतंत्र निर्णय लेने की गुणवत्ता में सुधार करता है क्योंकि, तो करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा बी, निर्णय परामर्श और चर्चा द्वारा लिए जाते हैं, इसलिए लोकतंत्र निर्णय लेने की गुणवत्ता में सुधार करता है। संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य देश हैं? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, पंद्रह सही हो जाएंगे। देखिए संयुक्त राष्ट्र की सुरक्षा परिषद में कितने सदस्य हैं? तो पंद्रह सदस्य हैं, जिनमें से पांच स्थायी सदस्य हैं और दस अस्थायी सदस्य हैं। इनमें से किस मामले में लोकतंत्र पूर्ण समाधान नहीं दे सकता? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, गरीबी को पूरी तरह से हटाना, सभी को शिक्षा प्रदान करना, सभी को नौकरी देना, मतलब कि डी ऑप्शन यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। नेपाल में सरकार का मुखिया होता है, तो देखिए इनमें से कौन नेपाल में सरकार का मुखिया होता है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, राष्ट्रपति नेपाल में सरकार का मुखिया होता है। संयुक्त राज्य अमेरिका ने लोकतांत्रिक संविधान अपनाया, देखिए कब अपनाया है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, 1787 में संयुक्त राज्य अमेरिका ने लोकतांत्रिक संविधान को अपनाया। मेरी मातृभूमि के कार्यकर्ता, मुझे चिली और उसके भविष्य पर भरोसा है। गुंडागिर्दी, कायरता और देशद्रोह की निंदा करना एक नैतिक सबक होगा, ये किसने कहा? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, साल्वाडोर अलंदे के द्वारा ये स्टेटमेंट दिया गया था। एकमात्र देश जहां उन्नीस सन 1900 तक प्रत्येक वयस्क को मतदान का अधिकार था, तो कौन सा है वो एकमात्र देश? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, न्यूजीलैंड एकमात्र देश है जहां सन 1900 तक प्रत्येक वयस्क को मतदान का अधिकार प्राप्त था। 1973 में चिली में सैन्य तख्ता पलट का नेतृत्व किसने किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, जनरल अगस्टो पिनोसे के द्वारा 1973 में चिली में सैन्य तख्ता पलट किया गया।
मुगाबे ने अपने लोगों पर किस तरह का जुल्म ढाया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा सभी, मतलब विपक्षी दल के कार्यकर्ताओं को परेशान किया गया और उनकी बैठक में बाधा डाली गई। सरकार के खिलाफ सार्वजनिक विरोध और प्रदर्शन को अवैध घोषित कर दिया गया। एक ऐसा कानून था जो राष्ट्रपति की आलोचना करने के अधिकार को सीमित कर देता है। तो ये सारी चीजें की थी, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। घाना एक ब्रिटिश उपनिवेश हुआ करता था जिसका नाम था, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा गोल्ड कोस्ट। घाना जो था वो एक ब्रिटिश उपनिवेश था और गोल्ड कोस्ट के नाम से जाना जाता था। चुनाव, देखिए यहाँ पे चुनाव हो जाएगा। चुनाव के दौरान राजनीतिक दलों और उम्मीदवारों द्वारा पालन किए जाने वाले मानदंडों और दिशा निर्देशों का एक सेट कहा जाता है, तो इसे क्या कहा जाता है? सी ऑप्शन सही हो जाएगा, आचार संहिता कहा जाता है। म्यांमार में किस प्रकार की सरकार है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, सेना शासन वाली सरकार है म्यांमार में। किसी भी सरकार को लोकतंत्र कहलाने के लिए किन अधिकारियों को चुना जाना चाहिए? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, विभिन्न निर्वाचन क्षेत्रों से कुछ लोग निर्वाचित होने के मानदंडों को पूरा करते हों, ऐसे लोगों को, ऐसे अधिकारियों को चुना जाना चाहिए लोकतंत्र कहलाने के लिए। भारतीय राजनीतिक व्यवस्था में कौन सी संस्था प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, जो ग्राम सभा है ये प्रत्यक्ष लोकतंत्र का उदाहरण है। चीनी संसद को क्या कहा जाता है? तो करेक्ट ऑप्शन है ए, नेशनल पीपल कांग्रेस, ये चीनी संसद को कहा जाता है। लोकतंत्र में प्रत्येक वयस्क नागरिक के पास होना ही चाहिए, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, ए और बी दोनों, मतलब एक वोट होना चाहिए और प्रत्येक वोट का एक मूल्य होना चाहिए, ये दोनों ही ऑप्शन करेक्ट है, मतलब सी ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। मैक्सिको कब स्वतंत्र हुआ? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, 1980 में मैक्सिको स्वतंत्र हुआ था। मैक्सिको अपने राष्ट्रपति को चुनने के लिए हर डैश वर्षों के बाद चुनाव आयोजित करता है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन है सी, छह वर्षों में ये चुनाव आयोजित करता है अपने राष्ट्रपति को चुनने के लिए। किस वर्ष तक सऊदी अरब में महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं था? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर हो जाएगा सी, 2015 तक सऊदी अरब में महिलाओं को वोट देने का अधिकार नहीं था। नेल्सन मंडेला को जेल की सजा कब सुनाई गई? तो यहाँ पर देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 1964 में नेल्सन मंडेला को जेल की सजा सुनाई गई थी। रंग भेद की व्यवस्था किस प्रकार दक्षिण अफ्रीकी लोगों के बीच भेदभाव करती थी? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए डी है, उपरोक्त सभी। जातियों के बीच प्रतिबंधित सामाजिक संपर्क, सार्वजनिक सुविधाओं का पृथक्करण, नस्ल विशिष्ट नौकरी श्रेणियां बनाई गई थी। ये सारे ही ऑप्शन सही है, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी।
नेल्सन मंडेला ने जेल में कितने साल बिताए? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन 27 हो जाएगा। आप सभी ने बहुत सारे कमेंट किए हैं जो लास्ट वीडियो है इसमें कि जो 28 इयर्स यहाँ पर हो जाएगा कि 28 इयर्स तक नेल्सन मंडेला जेल में रहे हैं, लेकिन एक्चुअली में इसका करेक्ट ऑप्शन 27 ही है। अगर हम ईयर वाइज भी देखें तो 1964 में उन्हें जेल में डाला गया था और 1990 में उन्हें आज़ाद कर दिया गया था, तो लगभग छब्बीस साल पूरे होकर सत्ताईसवां साल लगा था। तो इस हिसाब से जो उनकी बुक है पर्सनल, जो उनकी लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम है, जो उनकी आत्मकथा, उसमें भी 27 इयर्स ही दिया गया है। तो इस हिसाब से सी ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, नेल्सन मंडेला जेल में 27 इयर्स तक ही रहे हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों के अधिकार को क्या कहा था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। हमारे संविधान का हृदय और आत्मा कहा था डॉक्टर अंबेडकर ने संवैधानिक उपचारों के अधिकारों को। प्रतिनिधि लोकतंत्र के चुनाव में मतदाताओं द्वारा इनमें से कौन सा विकल्प चुना जाता है? तो करेक्ट ऑप्शन है डी, उपरोक्त सभी। मतदान चुन, मतदाता चुन सकते हैं कि उनके लिए कौन कानून बनाएगा, वे चुन सकते हैं कि सरकार कौन बनाएगा, वे उस पार्टी को चुन सकते हैं जिसकी नीतियां सरकार का मार्गदर्शन करेगी, इसलिए डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो। किस कारण से फूट और गुटबाजी की भावना पैदा होती है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, अत्यधिक राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के कारण फूट या गुटबाजी, फूट डालना या गुटबाजी की जो भावना है वो पैदा होती है। आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र सुनिश्चित करता है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। समाज के कमजोर वर्गों को उचित प्रतिनिधित्व देना ये आरक्षित निर्वाचन क्षेत्र सुनिश्चित करता है। भारत में सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र निम्नलिखित में से किसका है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ा लोकसभा क्षेत्र है भारत का, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। जल युद्ध किसे कहते हैं? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए है, पानी के निजीकरण के खिलाफ जो संघर्ष हुआ था उसे ही जल युद्ध का नाम दिया गया। किस वित्तीय एजेंसी संगठन ने सरकार पर नगरपालिका जल आपूर्ति का नियंत्रण छोड़ने के लिए दबाव डाला? तो देखिए कौन सी एजेंसी है वो, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, विश्व बैंक के द्वारा सरकार पर नगरपालिका जल आपूर्ति का नियंत्रण छोड़ने के लिए दबाव डाला गया था। राजा ज्ञानेंद्र ने तत्कालीन प्रधानमंत्री को कब बर्खास्त किया और संसद को भंग कर दिया? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, फरवरी 2005 में राजा ज्ञानेंद्र ने तत्कालीन प्रधानमंत्री को बर्खास्त किया और संसद को भंग कर दिया था। राजा वीरेंद्र की शाही परिवार के एक रहस्यमय नरसंहार में हत्या कर दी गई। देखिए कब की गई है ये, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 2001 में राजा वीरेंद्र की हत्या कर दी गई थी। बोलीविया के लोगों ने किसके विरुद्ध सफल संघर्ष का नेतृत्व किया? करेक्ट ऑप्शन है सी, पानी का निजीकरण को लेकर बोलीविया के लोगों ने एक संघर्ष किया था और उस संघर्ष का लोगों ने नेतृत्व किया था। गलत कथन चुने तो देखिए यहाँ पे गलत कथन का ऑप्शन डी हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। बहुराष्ट्रीय कंपनी ने पानी की कीमत चार गुना बढ़ा दी थी, कई लोगों को एक हजार रुपए का मासिक बिल मिला। पानी के बिल में इस भारी बढ़ोतरी के कारण लोकप्रिय विरोध हुआ। तो ये सभी पॉइंट जो है वो सही है, तो डी इनमें से कोई नहीं, ये ऑप्शन करेक्ट। इनमें से कौन संगठित राजनीति की एजेंसियों में से एक नहीं है? तो देखिए डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त में से कोई नहीं, मतलब इनमें से कोई भी संगठित राजनीति की एजेंसियां नहीं है। संवैधानिक उपचारों के अधिकार को संविधान का हृदय और आत्मा किसने कहा है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, बी आर अंबेडकर के द्वारा संवैधानिक उपचारों के अधिकारों को संविधान का हृदय और आत्मा कहा गया है। सत्रहवीं शताब्दी में अफ्रीका के अश्वेतों के नाम से जानी जाने वाली मूल जनसंख्या क्या थी? तो देखिए यहाँ पर इसका करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो सी है, तीन चौथाई जनसंख्या थी अश्वेतों के नाम से जाने जाने वाली मूल जनसंख्या। तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। दक्षिण अफ्रीका में लोकतांत्रिक संविधान के निर्माण में सबसे प्रमुख अंतर्निहित संघर्ष इनमें से कौन सा था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, जो श्वेत अल्पसंख्यक और अश्वेत बहुमत के बीच हुआ था वो, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे देखिए आपको श्वेत अल्पसंख्यक और अश्वेत बहुमत ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा, ये रंगीन और काले ये याद करने की बजाय श्वेत और अश्वेत के रूप में आप याद करना, क्योंकि ऑप्शन में ऐसे ही पूछा जाता है। तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। सऊदी अरब पर डैश का शासन है, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, सऊदी अरब पर राजशाही का शासन है। भारत का संविधान कब अपनाया गया? ये तो सभी को पता होगा क्वेश्चन, हम भारतीय हैं, हमें पता होना गर्व की बात है कि हमें पता है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान अपनाया गया था। नेल्सन मंडेला को किस आरोप में आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका ए हो जाएगा, देशद्रोह के लिए नेल्सन मंडेला को आजीवन कारावास की सजा सुनाई गई थी। दक्षिण अफ्रीका एक लोकतांत्रिक देश कब बना? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 26 अप्रैल 1994 को दक्षिण अफ्रीका एक लोकतांत्रिक देश बन गया था। इनमें से कौन सा ऐसा प्रावधान है जो लोकतांत्रिक संविधान में नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, राज्य के प्रमुख का नाम ये लोकतांत्रिक संविधान में नहीं है, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। संवैधानिक कानून क्या है? करेक्ट ऑप्शन है ए, संविधान में दिए गए प्रावधान ही संवैधानिक कानून कहलाते हैं।
श्वेत शासन ने अपनी नीतियों को बदलने का निर्णय क्यों लिया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, दोनों ए और बी। विरोध और संघर्ष में वृद्धि हो गई थी, सरकार को एहसास हुआ कि दमन मुश्किल होता जा रहा है, इसलिए श्वेत शासन ने अपनी नीतियों को बदलने का निर्णय किया था। तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। संप्रभु से आप क्या समझते हैं? तो करेक्ट ऑप्शन है ए, लोगों को निर्णय लेने का सर्वोच्च अधिकार है, ये संप्रभु से आशय है। तो ए ऑप्शन बिल्कुल यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। वर्तमान समय में भारतीय नागरिकों को मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं। कितने मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं? तो सी ऑप्शन करेक्ट है, ग्यारह मौलिक कर्तव्य दिए गए हैं भारतीय नागरिकों। किस वर्ष अश्वेत, काले और भारतीयों ने रंगभेद व्यवस्था के खिलाफ लड़ाई लड़ी? तो देखिए किस वर्ष लड़ी थी, करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, 1950 में ये लड़ाई लड़ी गई थी अश्वेत, काले और भारतीयों के द्वारा रंगभेद व्यवस्था के खिलाफ। रंगभेद की समाप्ति के साथ दक्षिण अफ्रीकी गणराज्य के पहले राष्ट्रपति कौन बने? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, नेल्सन मंडेला। ये रंगभेद की समाप्ति के साथ दक्षिणी अफ्रीका गणराज्य के पहले राष्ट्रपति बने। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये पूछा भी गया है। किसी दस्तावेज के एक विशिष्ट अनुभाग को डैश कहा जाता है, तो करेक्ट ऑप्शन है बी, खंड। किसी दस्तावेज के एक विशिष्ट अनुभाग को खंड कहा जाता है। डैश एक छात्र संगठन था जिसमें अलगाव की नीतियों के खिलाफ संघर्ष का नेतृत्व किया। तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा, अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस। ये एक छात्र संगठन था जिसने अलगाव की नीतियों के खिलाफ संघर्ष का नेतृत्व किया था। दक्षिण अफ्रीका गणराज्य का राष्ट्रीय ध्वज कब फहराया गया था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, 1994 में दक्षिण अफ्रीका गणराज्य का राष्ट्रीय ध्वज फहराया गया था। इनमें से कौन दक्षिण अफ्रीकी सरकार के बदले हुए रवैये का हिस्सा नहीं था? तो करेक्ट ऑप्शन है डी, अधिक भेदभावपूर्ण कानून पारित किए गए, ये दक्षिण अफ्रीका सरकार के बदले हुए रवैये का हिस्सा नहीं था। संविधान की शुरुआत उसके बुनियादी मूल्यों के एक संक्षिप्त विवरण से होती है, इसे क्या कहते हैं? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, इसे प्रस्तावना कहा जाता है और ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछा जाता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ एक लाइक करके मोटिवेट ज़रूर कर दीजिए और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। नए लोकतांत्रिक दक्षिण अफ्रीका के उद्भव के बाद अश्वेत नेताओं ने साथी अश्वेतों से अपील की। क्या अपील की थी? तो ए करेक्ट हो जाएगा, गोरों को उनके द्वारा किए गए अत्याचारों के लिए क्षमा करें, ये अपील की थी अश्वेत नेताओं ने अपने साथी अश्वेतों से। तो ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
इनमें से कौन सा देश गणतंत्र का उदाहरण है? तो देखिए डी करेक्ट हो जाएगा, उपरोक्त सभी यूएसए, भारत, दक्षिण अफ्रीका, ये सभी गणतंत्र के उदाहरण हैं। दक्षिण अफ्रीका में लोकतांत्रिक संविधान के निर्माण में सबसे प्रमुख अंतर्निहित संघर्ष इनमें से कौन सा था? तो देखिए डी करेक्ट हो जाएगा, ये भी वो रिपीटेड क्वेश्चन है तो इसे आप देख लीजिएगा। नेल्सन मंडेला की आत्मकथा का नाम बताइए, मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो यहाँ पर ए है, स्वतंत्रता की लंबी यात्रा यानी कि लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम, ये नेल्सन मंडेला की आत्मकथा का नाम है और बहुत ज़्यादा ये पूछा जाता है तो आपको याद रखना है। दक्षिण अफ्रीका को अपना संविधान बनाने में कितने वर्ष लगे? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, दो वर्ष का समय लगा दक्षिण अफ्रीका को अपना संविधान बनाने के लिए। भारत की संप्रभु स्थिति के संबंध में इनमें से कौन सी स्थिति सही है? तो देखिए सी, भारत सरकार केवल अपनी आंतरिक और बाहरी नीतियां तय कर सकती है, ये बिल्कुल सही है, तो सी ऑप्शन सही हो जाएगा। 1930 में अपनी स्वतंत्रता के बाद से 2000 तक मैक्सिको में किस पार्टी ने हमेशा चुनाव जीता? तो करेक्ट ऑप्शन सी है, संस्थागत क्रांतिकारी पार्टी ने 1930 में अपनी स्वतंत्रता के बाद से 2000 तक मैक्सिको में जो चुनाव है वो हमेशा जीता। भारतीय संविधान की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, ये प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। उन्नीस सौ चौरानवे तक कौन सा देश पूरी दुनिया में सबसे अधिक निंदा वाला देश था? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, दक्षिण अफ्रीका। उन्नीस सौ चौरानवे तक पूरी दुनिया में सबसे अधिक निंदा वाला देश था। नए संविधान में अश्वेत आबादी चाहती थी, तो क्या चाहती थी? तो बी करेक्ट हो जाएगा, पर्याप्त सामाजिक और आर्थिक अधिकार, ये नए संविधान में अश्वेत आबादी चाहती थी, तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। अफ्रीकी अमेरिकी किसके वंशज हैं? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, अफ्रीकी के वंशज हैं, एफ्रो अमेरिकी भी इन्हें कहा जाता है, तो बी ऑप्शन यहाँ पर एकदम करेक्ट है। इनमें से कौन से नेता महात्मा गांधी के कटु आलोचक थे? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर, ये महात्मा गांधी के कटु आलोचक थे। संविधान को अपनाने से पहले कितने संशोधनों पर विचार किया गया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, 2000 के आसपास संशोधनों पर विचार किया गया संविधान को अपनाने से पहले। कानूनी दस्तावेज के प्रारंभिक संस्करण को डैश कहा जाता है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, कानूनी दस्तावेज के प्रारंभिक संस्करण को ड्राफ्ट कहा जाता है, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। संविधान बनाने के लिए बातचीत के दौरान गोरे सहमत हुए, तो करेक्ट ऑप्शन है डी, उपरोक्त सभी। बहुमत शासन का सिद्धांत, एक व्यक्ति एक वोट, गरीबों और श्रमिकों के लिए कुछ बुनियादी अधिकार स्वीकार करें, मतलब ये सारी बातें उन्होंने इन सारी बातों पर सहमत हो गए थे, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा।
संविधान क्या करता है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, मतलब ए और सी दोनों सही है। संविधान सर्वोच्च कानून है जो किसी क्षेत्र में रहने वाले लोगों के बीच संबंध और लोगों और सरकार के बीच संबंध भी निर्धारित करता है या निर्दिष्ट करता है कि सरकार का गठन कैसे किया जाएगा, किसके पास कौन से निर्णय लेने की शक्ति है। मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। वे सभी देश जिनके पास संविधान है, तो करेक्ट ऑप्शन है ए, आवश्यक रूप से लोकतांत्रिक नहीं है। वे सभी देश जिनके पास संविधान है, जरूरी नहीं कि वो सभी देश लोकतांत्रिक हो, इसलिए ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। मोतीलाल नेहरू ने भारत के लिए संविधान का मसौदा कब तैयार किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, 1928 में मोतीलाल नेहरू ने भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार किया था। भारत का संविधान सबसे पहले कब तैयार किया गया था? तो देखिए वही करेक्ट ऑप्शन है सी, 1928 में मोतीलाल नेहरू के द्वारा सबसे पहले भारत का संविधान तैयार किया गया था। भारतीय संविधान ने भारत सरकार अधिनियम जैसे उपनिवेशिक कानूनों से कई संस्थागत विवरण और प्रक्रियाओं को अपनाया। तो कौन सा अधिनियम से अपनाया गया है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। 1935 के भारत सरकार अधिनियम से बहुत सारे आर्टिकल्स को अपनाया गया है भारतीय संविधान में, तो ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। इनमें से किसने संविधान बनाते समय हमारे नेताओं को प्रेरित किया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, मतलब फ्रांसीसी क्रांति के आदर्श, ब्रिटेन में संसदीय लोकतंत्र, अमेरिका में अधिकारों का बिल, इन सभी ने नेताओं को प्रेरित किया है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। राजनीतिक नेताओं को किसी समुदाय की मांगे कैसे उठानी चाहिए? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर बी है, उन मांगों को समायोजित करें जो संवैधानिक ढांचे के भीतर है, इस तरीके की मांगों को उठाना चाहिए। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1931 का अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ था? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका हो जाएगा देखिए बी, कराची में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का 1931 का अधिवेशन आयोजित किया गया था। संविधान सभा के चुनाव कब हुए थे? बहुत पूछा जाने वाला क्वेश्चन है। करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, 1946 में संविधान सभा के चुनाव हुए थे। भारतीय संविधान लिखने वाली संविधान सभा में डैश सदस्य थे, तो देखिए कितने सदस्य थे, तो सी करेक्ट हो जाएगा, 299 सदस्य थे भारतीय संविधान लिखने वाली संविधान सभा में। इनमें से किस विशेषता को सभी भारतीय नेताओं ने अपने पद पर आसीन होने से बहुत पहले ही स्वीकार कर लिया था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी, मतलब सार्वभौमिक वयस्क मताधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार और अल्पसंख्यकों के अधिकारों की सुरक्षा, इन सभी को भारतीय नेताओं ने अपने पद पर आसीन होने से बहुत पहले ही स्वीकार कर लिया था, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। प्रारूप समिति की अध्यक्षता किसने की? बहुत बार पूछा जाता है ये क्वेश्चन, करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, डॉक्टर बी आर अंबेडकर के द्वारा प्रारूप समिति की अध्यक्षता की गई थी।
नागरिक अधिकार आंदोलन का उद्देश्य समाप्त करना था। क्या समाप्त करना था? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। अमेरिका में नस्लवाद को समाप्त करने के लिए नागरिक अधिकार आंदोलन चलाया गया था। विधानसभा ने संविधान को कब अपनाया? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, 26 नवंबर 1949 को विधानसभा ने संविधान को अपनाया था। मुद्रित होने पर संविधान सभा की रिकॉर्डिंग कितने खंडों में थी? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, 12 खंडों में मुद्रित होने पर संविधान सभा की रिकॉर्डिंग थी, तो सी ऑप्शन करेक्ट है। 1931 का कांग्रेस अधिवेशन कहाँ आयोजित हुआ? तो देखिए ए ऑप्शन सही है, कराची में आयोजित किया गया था 1931 का कांग्रेस अधिवेशन। भारतीय संविधान की आत्मा किसे कहा जाता है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा डी, प्रस्तावना को भारतीय संविधान की आत्मा कहा जाता है। भारतीय संविधान कब लागू किया गया? तो देखिए ये तो सभी को पता होगा कि सी ऑप्शन करेक्ट है, 26 जनवरी 1950 को जब हम रिपब्लिक डे मनाते हैं तभी हमारा संविधान लागू किया गया था। संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष, देखिए फिर से रिपीट हो गया है, सी ऑप्शन करेक्ट है, डॉक्टर बी आर अंबेडकर प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। धर्मनिरपेक्ष से क्या तात्पर्य है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, नागरिकों को किसी भी धर्म का पालन करने की पूर्ण स्वतंत्रता है, लेकिन कोई आधिकारिक धर्म नहीं है। सरकार सभी धार्मिक मान्यताओं और प्रथाओं को समान सम्मान के साथ मनाती है। मतलब ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा धर्मनिरपेक्ष के बारे में। संविधान सभा की बैठक कितने दिनों तक चली? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, 114 दिनों तक संविधान सभा की बैठक चली थी। बंधुत्व से क्या तात्पर्य है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, हम सभी को ऐसा व्यवहार करना चाहिए जैसा कि हम एक ही परिवार के सदस्य हैं, किसी को भी अपने साथी नागरिक के साथ हीन व्यवहार नहीं करना चाहिए। बंधुत्व की भावना हमें यही सिखाती है। धार्मिक और जातीय आधार पर राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के कारण कौन छह स्वतंत्र देशों में विघटित हो गया था? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, युगोस्लाविया, जो धार्मिक और जातीय आधार पर राजनीतिक प्रतिस्पर्धा के कारण छह स्वतंत्र देशों में विघटित हो गया था। मोतीलाल नेहरू और अन्य लोगों ने किस वर्ष भारत के लिए संविधान का मसौदा तैयार किया था? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, 1928 में ये मसौदा तैयार किया गया था। इनमें से कौन सा वाक्य सत्य नहीं है? तो देखिए जो बी वाला है, यदि वे मौजूदा सामाजिक विभाजन के संदर्भ में प्रतिस्पर्धा करते तो उनकी प्रतिस्पर्धा देश को एकजुट करती, ये वाला जो पॉइंट है ये सही नहीं है। निम्नलिखित में से कौन सा दुर्घटना जन्म के कारण सामाजिक अंतर का कारण नहीं है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा? करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, अमीर और गरीब होना। देखिए ये बचपन से होने वाली चीज़ नहीं है, पुरुष महिला होना, लंबा छोटा होना, गोरा काला होना, ये सब बचपन से हो सकता है, लेकिन अमीर गरीब होना ये बचपन से या दुर्घटना जन्म का सामाजिक अंतर नहीं है। तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा।
सैन जोस स्टेट यूनिवर्सिटी ने टॉमी स्मिथ और कार्लोस को कैसे सम्मानित किया? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। विश्वविद्यालय परिसर में उनकी मूर्तियां स्थापित करके टॉमी स्मिथ और कार्लोस को सम्मानित किया गया था। संयुक्त राज्य अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन कब तक चला? तो देखिए बी हो जाएगा 1954 से 1968 तक संयुक्त राज्य अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन हुआ था। उत्तरी आयरलैंड में प्रोटेस्टेंटों का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो किसके द्वारा किया गया था? तो बी करेक्ट है, राष्ट्रवादियों के द्वारा उत्तरी आयरलैंड में प्रोटेस्टेंटों का प्रतिनिधित्व किया गया था। निम्नलिखित में से कौन सा ईसाई धर्म का हिस्सा नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, जो बौद्ध है ये ईसाई धर्म का हिस्सा नहीं है। मैक्सिको सिटी में आयोजित 1968 ओलंपिक में क्या खास था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा। अफ्रीकी अमेरिकी एथलीटों द्वारा अफ्रीकी अमेरिकों के नस्लीय भेदभाव के खिलाफ विरोध प्रदर्शन किया गया था। तो बी ऑप्शन एकदम करेक्ट है मैक्सिको सिटी में आयोजित ओलंपिक के बारे में। निम्नलिखित में से किस देश को धार्मिक और जातीय पहचान के आधार पर राजनीतिक झगड़ों के कारण विघटन का सामना करना पड़ा था? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, यूगोस्लाविया को धार्मिक और जातीय पहचान के आधार पर राजनीतिक झगड़ों के कारण विघटन का सामना करना पड़ा था। उत्तरी आयरलैंड के कैथोलिक ईसाइयों के बारे में इनमें से कौन सा गलत है? तो देखिए कौन सा गलत हो जाएगा, सी, कैथोलिक प्रोटेस्टेंटों के साथ शांतिपूर्वक रह रहे थे, तो सी ऑप्शन जो है ये हमारा करेक्ट ऑप्शन है। सामाजिक विभाजन से निपटने में लोकतंत्र के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो देखिए 482 का करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा। लोकतंत्र हमेशा सामाजिक विभाजन के आधार पर समाज के विघटन की ओर ले जाता है, ये कथन सत्य नहीं है लोकतंत्र के बारे में। यूनाइटेड किंगडम का कौन सा क्षेत्र कई वर्षों से हिंसक जातीय राजनीतिक संघर्षों का स्थल रहा है? तो कौन सा हिस्सा है? तो बी करेक्ट हो जाएगा, उत्तरी आयरलैंड, जो कई वर्षों से हिंसक जातीय राजनीतिक संघर्षों का स्थल रहा है। इनमें से कौन सा वाक्य सही है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। प्रवासी अपने साथ अपनी संस्कृति लेकर आते हैं, वे एक अलग सामाजिक समुदाय बनाते हैं, वे दुनिया को बहुसांस्कृतिक बनाने में मदद करते हैं। तो इसलिए डी ऑप्शन यानी कि उपरोक्त सभी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो देखिए ए ऑप्शन सही है, सजातीय समाज में एक ही संस्कृति और भाषा के लोग एक साथ रहते हैं, तो ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल करेक्ट है। भारत में कौन सा समुदाय कमोबेश अमेरिका में अश्वेतों के समान स्थिति में था? तो कौन सा समुदाय था? तो बी हो जाएगा, दलित समुदाय, जो अमेरिका में अश्वेतों के स्थिति के समान था।
राजनीति में सामाजिक विभाजन को समायोजित करने वाले तीन निर्धारक क्या हैं? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी, मतलब पहचान की भूमिका, समुदाय और संस्कृति की भूमिका, राजनीतिक दल और सरकार की भूमिका, मतलब डी ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। उत्तरी आयरलैंड में प्रोटेस्टेंट ईसाइयों का प्रतिशत है, तो देखिए कितने प्रतिशत हैं, तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा 53 प्रतिशत है ना। उत्तरी आयरलैंड में प्रोटेस्टेंट ईसाइयों का प्रतिशत 53 प्रतिशत है। कौन सा लोकतांत्रिक चुनाव का संकेत नहीं है? तो देखिए डी ऑप्शन करेक्ट है। ये ज़रूरी है कि लोगों द्वारा पसंदीदा उम्मीदवार को चुना जाना चाहिए, ये लोकतांत्रिक चुनाव का संकेत नहीं है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। देवीलाल ने किसानों और छोटे व्यापारियों से क्या वादा किया था? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, वह किसानों और छोटे व्यापारियों के ऋण को माफ कर देंगे, ये वादा किया था देवीलाल ने। कौन सा आरक्षित वर्ग नहीं है? तो देखिए जो डी है जनरल, ये एक आरक्षित वर्ग नहीं है। उस निकाय का नाम बताइए जो भारत में चुनाव आयोजित कराता है, ये बहुत पूछा जाता है, करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, चुनाव आयोग जो भारत में चुनाव को आयोजित करता है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट में अपना फीडबैक ज़रूर बताइएगा। किस उम्मीदवार को निर्वाचित घोषित किया गया है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन करेक्ट है। वह जो किसी निर्वाचन क्षेत्र से सबसे अधिक वोट प्राप्त करता है उसे उस उम्मीदवार को निर्वाचित घोषित कर दिया जाता है, तो ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। उत्तर प्रदेश में कितने लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र हैं? ये बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला क्वेश्चन है, करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा 80। तो देखिए राज्यों में सबसे अधिक है, इसलिए भी आपको याद रखना है कि उत्तर प्रदेश में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र 80 है। इनमें से कौन सा वाक्य सही है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा उपरोक्त सभी। प्रत्येक सामाजिक अंतर सामाजिक विभाजन का कारण नहीं बनता है। सामाजिक मतभेद समान लोगों को एक दूसरे से विभाजित करते हैं, वे बहुत अलग लोगों को भी एकजुट करते हैं, तो इसलिए उपरोक्त सभी जो है ये सही कथन हो जाएगा। चुनाव लड़ने के लिए उम्मीदवार बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी वर्ष है? तो देखिए अगर चुनाव लड़ने के लिए तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका हो जाएगा बी, 25 इयर्स की आयु चाहिए होती है अगर चुनाव लड़ना है तो। मतदाता सूची क्या है? करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, उन लोगों की सूची जो वोट देने के पात्र हैं वही मतदाता सूची होती है। हमारा देश विभाजित है, तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी 543 निर्वाचन क्षेत्र में हमारा देश विभाजित है।
चुनाव कराने के कारणों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए सी कथन गलत है। चुनाव लोगों को न्यायपालिका के प्रदर्शन का मूल्यांकन करने में सक्षम बनाते हैं, ये वाला जो पॉइंट है ये गलत है चुनाव कराने के कारणों के बारे में, तो सी ऑप्शन यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। लोकसभा का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो करेक्ट ऑप्शन सी है, पांच वर्ष का कार्यकाल होता है लोकसभा का। एक चुनावी कदाचार जिसमें एक व्यक्ति गैरकानूनी उद्देश्यों के लिए दूसरे की पहचान अपनाता है उसे क्या कहा जाता है? तो देखिए सी ऑप्शन करेक्ट है, उसे प्रतिरूपण कहा जाता है। भारत में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव के लिए कौन जिम्मेदार है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, चुनाव आयुक्त भारत में स्वतंत्र एवं निष्पक्ष चुनाव के लिए जिम्मेदार है। 2005 में टॉमी स्मिथ और जॉन कार्लोस के विरोध का प्रतिनिधित्व करने वाली 20 फीट ऊंची मूर्ति कहाँ स्थापित की गई? तो देखिए ए ऑप्शन सही हो जाएगा, सेंट जोस स्टेट यूनिवर्सिटी में ये मूर्तियां स्थापित की गई थी। चुनाव में लोगों की भागीदारी आमतौर पर डैश से मापी जाती है, किससे मापी जाती है? तो बी ऑप्शन करेक्ट है, मतदाता मतदान के आंकड़ों के द्वारा चुनाव में लोगों की भागीदारी को आमतौर पर मापा जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों को प्रतिस्पर्धा करने का निष्पक्ष और समान अवसर सुनिश्चित करने में विफल रहता है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, कोई भी पार्टी या उम्मीदवार आदर्श आचार संहिता से बंधा नहीं है। देखिए एक बार आप पूरा ऑप्शन पढ़ लेंगे तो आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। दिल्ली में लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या है, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, सात। दिल्ली में सात लोकसभा निर्वाचन क्षेत्रों की संख्या है। चुनाव प्रचार करते समय निम्नलिखित में से किसकी अनुमति नहीं है? करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर ए हो जाएगा, उम्मीदवारों को वोट देने के लिए मतदाताओं को पैसे देना, इसकी अनुमति नहीं है। तो चुनाव प्रचार करते समय ए ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा कि उम्मीदवारों को पैसे देने की अनुमति नहीं है। किस वर्ष के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस पार्टी ने गरीबी हटाओ का नारा दिया? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जाता है, करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा। 1971 के चुनाव के टाइम पर लोकसभा चुनाव हुए थे जब, तब गरीबी हटाओ का नारा दिया गया था कांग्रेस पार्टी के द्वारा। निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए ए ऑप्शन 21 वर्ष से अधिक आयु के सभी नागरिक चुनाव में मतदान कर सकते हैं, ये वाला कथन गलत है, हम सभी को पता है। 18 वर्ष से अधिक उम्र के जो नागरिक हैं वो मतदान कर सकते हैं, यहाँ पर 21 दिया हुआ है इसलिए ए ऑप्शन गलत है। इनमें से कौन सा वाक्य ब्लैक पावर मूवमेंट के बारे में सही नहीं है? जो ब्लैक पावर मूवमेंट के बारे में सही नहीं है तो देखिए कौन सा हो जाएगा, डी, इसने शांतिपूर्ण तरीकों की वकालत की, ये वाला पॉइंट इसके बारे में सही नहीं है, जबकि ये 1966 में उभरा, ये 1975 तक चला और एक ये एक अत्यधिक उग्र आंदोलन था। ये सभी पॉइंट सही है, लेकिन जो डी वाला ऑप्शन है ये सही नहीं है, तो हमारे लिए डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
चुनाव आयोग द्वारा विद्युत प्रक्रिया में कौन सा नया सुधार शुरू किया गया है? तो देखिए क्या किया गया है, तो बी ऑप्शन करेक्ट है, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल किया जाने लगा है चुनाव आयोग के द्वारा। राज्यसभा किसी धन विधेयक को कितने समय तक विलंबित कर सकती है? तो करेक्ट ऑप्शन है डी, चौदह दिनों तक राज्यसभा धन विधेयक को विलंबित कर सकती है। इनमें से कौन सी भारतीय लोकतंत्र की विशेषता नहीं है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका डी हो जाएगा। भारत में हारने वाली पार्टियां चुनावी फैसले को स्वीकार करने से इनकार करती है। ये वाला जो पॉइंट है ये भारतीय लोकतंत्र की विशेषता नहीं है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा सही नहीं है? तो सी ऑप्शन जो है वो सही नहीं है। चुनाव आयोग चुनाव की तारीखें तय नहीं कर सकता, ये जो ऑप्शन है ये सही नहीं है, क्योंकि चुनाव आयोग के द्वारा ही चुनाव की तारीखें भी तय की जाती है। हमारे चुनाव कानून के अनुसार उम्मीदवार डैश नहीं कर सकते, क्या नहीं कर सकते? तो डी ऑप्शन सही है, उपरोक्त सभी मतदाताओं को रिश्वत देना या धमकाना, जाति या धर्म के नाम पर उनसे अपील करना, लोकसभा चुनाव के लिए एक निर्वाचन क्षेत्र में 25 लाख से अधिक या विधानसभा चुनाव में एक निर्वाचन क्षेत्र में 10 लाख से अधिक खर्च करना। तो ये सभी सही पॉइंट है, मतलब डी उपरोक्त सभी एकदम करेक्ट है कि ये सारी चीजें नहीं कर सकते चुनावी उम्मीदवार। भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, भारत के राष्ट्रपति के द्वारा भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त की नियुक्ति की जाती है। 1987 में कर्नाटक में शुरू हुआ किटिको हचिको आंदोलन किस पर आधारित था? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, किसानों द्वारा अहिंसक विरोध था ये किटिको हचिको आंदोलन, इसके बारे में भी पूछा जाता है, तो ए ऑप्शन करेक्ट है, आपको याद रखना है। न्याय युद्ध का नेतृत्व किसने किया? तो करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा, चौधरी देवीलाल के द्वारा न्याय युद्ध का नेतृत्व किया गया था। भारतीय न्याय व्यवस्था की दो विशेषताएं हैं, कौन सी दो विशेषताएं हैं? तो डी ऑप्शन करेक्ट है, दोनों ए और बी। स्वतंत्र न्यायपालिका और एकीकृत न्याय न्यायपालिका, ये भारतीय न्याय व्यवस्था की दो विशेषताएं हैं। मतदाता आमतौर पर अपने प्रतिनिधियों को किस आधार पर चुनते हैं? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। वे चुन सकते हैं कि उनके लिए कानून कौन बनाएगा, सरकार या उनका सरकार कौन बनाएगा और प्रमुख निर्णय कौन लेगा। वे उनकी पार्टी को चुन सकते हैं जिसकी नीतियां सरकार और कानून बनाने का मार्गदर्शन करेगी। तो ये सारे के सारे पॉइंट सही है, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। जनहित याचिका क्या है, बहुत पूछा जाता है। तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, जनता के हित में अदालत में मामला दायर करना, यही जनहित याचिका कहलाती है। संसद द्वारा पारित कानून या कार्यपालिका की कार्यवाही की संवैधानिक वैधता का न्याय करने की सर्वोच्च न्यायालय की शक्ति को क्या कहा जाता है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, इसे न्यायिक समीक्षा कहा जाता है।
राजनीतिक कार्यपालिका के पास स्थायी कार्यपालिका से अधिक शक्तियां क्यों होती है? तो करेक्ट ऑप्शन है बी, क्योंकि राजनीतिक कार्यपालिका में लोगों के प्रत्यक्ष प्रतिनिधि शामिल होते हैं, इसीलिए राजनीतिक कार्यपालिका के पास स्थायी कार्यपालिका से अधिक शक्तियां होती है। एसईबीसी के लिए 27% आरक्षण की घोषणा का आदेश कब जारी किया गया? देखिए यहाँ पे बात हो रही है एसईबीसी, तो इसका पूरा नाम क्या है? Socially and educationally backward class इसका पूरा नाम है। और इसके लिए देखिए आरक्षण की घोषणा का आदेश कब जारी किया गया था? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर बी हो जाएगा, 13 अगस्त 1990 को इसके लिए आरक्षण की घोषणा का आदेश जारी किया गया था। संविधान में संशोधन की संसद की शक्ति पर सर्वोच्च न्यायालय क्या कहता है? तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर सी हो जाएगा, संसद संविधान की मूल संरचना में संशोधन नहीं कर सकती। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए बार बार पूछा जाता है, आपको याद रखना है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद में शामिल है तो कौन कौन शामिल है? करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, ए और बी दोनों, मतलब लोकसभा और राज्यसभा और साथ में राष्ट्रपति, ये तीनों ही संसद का हिस्सा है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग कब अपनाया गया था? करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर इसका डी हो जाएगा, 1979 में द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग अपनाया गया था। गुटबाजी में क्या होता है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका डी हो जाएगा, सभी। विभिन्न राजनीतिक दल और नेता अक्सर एक दूसरे पर आरोप लगाते हैं। चुनाव जीतने के लिए पार्टियां और उम्मीदवार अक्सर गंदी चालें अपनाते हैं। चुनावी झगड़े समझदार दीर्घकालिक नीतियों को तैयार करने की अनुमति नहीं देते हैं। तो ये सभी चीजें होती है, मतलब डी ऑप्शन एकदम करेक्ट है। एसईबीसी का मतलब क्या है? देखिए अभी मैंने आपको बताया था, यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन इसका बी हो जाएगा, socially and educationally backward classes. कई बार इसका फुल फॉर्म पूछा गया है तो आपको ये याद रखना है। 1989 में मंडल आयोग की रिपोर्ट को लागू करने का वादा किस पार्टी ने किया था? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर हो जाएगा सी, जनता दल के द्वारा 1989 में मंडल आयोग की रिपोर्ट को लागू करने का वादा किया गया था। बीपी सिंह डैश चुनाव के बाद प्रधानमंत्री बने, तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, 1989 के चुनाव के बाद वीपी सिंह प्रधानमंत्री बने थे। आमतौर पर अनुभागीय हित समूह बढ़ावा देना चाहते हैं, किसे बढ़ावा देना चाहते हैं? तो डी ऑप्शन सही है, दोनों ए और सी, मतलब समाज के समूह के एक विशेष वर्ग के हित में और उनके सदस्यों की भलाई और बेहतरी में अनुभागीय हित समूह बढ़ावा देना चाहते हैं। तो देखिए डी ऑप्शन एकदम यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नौकरी में आरक्षण वांछनीय है क्योंकि, तो करेक्ट ऑप्शन है बी, वे उचित अवसर प्रदान करते हैं इसलिए नौकरी में आरक्षण वांछनीय है।
निम्नलिखित में से किसे लोकप्रिय रूप से मंडल आयोग कहा जाता है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा, द्वितीय पिछड़ा वर्ग आयोग को लोकप्रिय रूप से मंडल आयोग कहा जाता है। नौकरी के अवसरों को आरक्षित करना अनुचित माना जाता है। करेक्ट ऑप्शन है डी, उपरोक्त सभी। ये अवसर की समानता से इनकार करता है या जातिगत भावनाओं को कायम रखता है या राष्ट्रीय एकता में बाधा डालता है, ये सभी सही है। मतलब कि उपरोक्त सही, उपरोक्त सभी यानी कि डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। पिछड़े वर्गों के संपन्न व्यक्तियों को आरक्षण से बाहर करने का कार्यालय ज्ञापन कब जारी किया गया था? तो करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, 1993 में ये कार्यालय ज्ञापन जारी किया गया था। कौन सी लोकतांत्रिक संस्थाएं सभी महत्वपूर्ण नीतिगत निर्णय लेती है? तो कौन सी है वो? तो करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, ए और बी दोनों। मतलब प्रधानमंत्री और कैबिनेट सभी लोकतांत्रिक संस्थाएं हैं जो सभी महत्वपूर्ण नीतिगत जितने निर्णय होते हैं वो सभी लेती है। तो ए और बी दोनों करेक्ट है, मतलब कि डी ऑप्शन एकदम सही हो जाएगा। मंत्रियों के निर्णयों को लागू करने के लिए कदम उठाने के लिए कौन सी लोकतांत्रिक संस्था जिम्मेदार है? तो इसके लिए जिम्मेदार है ए ऑप्शन सही है, सिविल सेवक इसके लिए जिम्मेदार है। वह संस्थान जहां नागरिकों और सरकार के बीच विवादों को अंततः निपटाया किया जाता है या निपटारा किया जाता है, तो करेक्ट ऑप्शन देखिए यहाँ पर डी हो जाएगा, सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा नागरिकों और सरकार के बीच विवादों का अंततः निपटारा किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा अनुभागीय हित समूह नहीं है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन डी हो जाएगा, बोलीवियाई संगठन फेडेकोर ये अनुभागीय हित समूह नहीं है। भारत में निर्वाचित प्रतिनिधियों की एक राष्ट्रीय सभा कहलाती है, क्या कहलाती है? तो यहाँ पर देखिए सी हो जाएगा, संसद। भारत में निर्वाचित प्रतिनिधियों की एक राष्ट्रीय सभा संसद कहलाती है। राज्य स्तर पर निर्वाचित प्रतिनिधियों की एक सभा कहलाती है, तो देखिए क्या कहलाती है? तो यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा, विधानमंडल। देखिए विधानमंडल में विधानसभा और विधान परिषद दोनों ही आती है, तो इसीलिए सी ऑप्शन यानी कि विधानमंडल एकदम करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा एक आंदोलन नहीं है? तो करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर डी हो जाएगा, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस, ये एक आंदोलन नहीं है, तो डी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। बोलीविया का जल युद्ध किसने जीता? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर ए हो जाएगा, लोगों के द्वारा यानी जनता के द्वारा बोलीविया का जल युद्ध जीता गया था। किसी सदस्य की मृत्यु या इस्तीफे के कारण हुई रिक्ति को भरने के लिए केवल एक निर्वाचन क्षेत्र के लिए होने वाले चुनाव को क्या कहा जाता है? तो करेक्ट ऑप्शन ए हो जाएगा, इसे उपचुनाव कहा जाता है।
लोकतंत्र के निर्णायक क्षण में आमतौर पर किसके बीच संघर्ष शामिल होता है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन बी हो जाएगा। वे समूह जिन्होंने सत्ता का प्रयोग किया है और वे जो सत्ता में हिस्सेदारी की आकांक्षा रखते हैं, ऐसे लोगों के बीच संघर्ष शामिल होता है। चुनाव कराने के कारणों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखिए जो सी वाला कथन है ये गलत है। चुनाव लोगों को न्यायपालिका के प्रदर्शन का मूल्यांकन करने में सक्षम बनाते हैं, तो ये वाला जो कथन है ये चुनाव के कारणों के बारे में गलत है। हमारे लिए सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा विकल्प सार्वभौम वयस्क मताधिकार के सिद्धांत पर लागू होता है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। 18 वर्ष या उससे अधिक आयु के सभी नागरिक मतदान कर सकते हैं, ये वाला पॉइंट एकदम सही है, तो सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। वर्तमान समय में लोकसभा में अनुसूचित जनजाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? तो देखिए करेक्ट ऑप्शन यहाँ पर सी हो जाएगा। 47 सीटें हैं एसटी के लिए, यानी कि अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित है। अब बारी है लास्ट क्वेश्चन की। देखिए लास्ट क्वेश्चन है, समानता का अधिकार सार्वजनिक नौकरियों के बारे में क्या कहता है? तो देखिए यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन सी हो जाएगा। सभी नागरिकों को रोजगार के मामलों में समान अवसर प्रदान किया जाएगा, समान अवसर प्रदान किए जाएंगे, यही बोला गया है। तो सी ऑप्शन यहाँ पर एकदम करेक्ट हो जाएगा। यहीं पर दोस्तों हमारे सारे क्वेश्चंस कंप्लीट हो गए। आपको वीडियो कैसा लगा है आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा अपना फीडबैक, और आपको कौन सा वीडियो चाहिए, कौन से मैराथन वीडियो चाहिए ये भी आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और प्लीज़ वीडियो को शेयर करने में कोई भी कंजूसी मत करिएगा, जल्दी जल्दी से जाकर वीडियो को शेयर कर दीजिए। अगर इस वीडियो में बहुत अच्छे व्यूज़ आ जाते हैं तो हिस्ट्री का वीडियो बहुत जल्दी अपलोड कर दिया जाएगा। और दोस्तों प्लीज़ वीडियो पे बहुत सारे लाइक करें, बहुत सारे शेयर कीजिए। आज के लिए बस इतना ही। अब आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। जय हिंद, जय भारत।